Hello everyone, Jai Hind and welcome to the platform of BYJU'S Exam Prep, the most comprehensive preparation app for all exam. My name is Bhanwar Singh Sirohi, XND 115 course and आप सभी का स्वागत है BYJU'S Exam Prep के प्लेटफॉर्म पर। तो जो जो हमारे साथ लाइव है जल्दी से आप टाइप इन कीजिएगा एंड मेरे को बताइएगा कि आप लोग लाइव हो चुके हैं एंड ये सेशन आप लाइव देख रहे हैं। आज हम बात करने वाले हैं अपने static gk से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस की, तो जल्दी से आप टाइप इन करते रहें और साथ ही साथ शेयर जरूर कीजिएगा सेशन को। Do share this session as well. तो देखते हैं कौन कौन हमारे साथ लाइव है, जल्दी से आप टाइप इन कीजिएगा, मेरे को बताइएगा कि आप लोग लाइव हो चुके हैं एंड ये सेशन आप लाइव देख रहे हैं। आज हम बात करने वाले हैं static gk से रिलेटेड क्वेश्चंस की, तो जल्दी से टाइप इन करते रहें और मेरे को बताते रहें। तो अभय सिंह जय हिंद, Banita already waiting, alright, hello Sonia, Jadumani good evening and Utkarsh जय Hind, very good evening Sonia, Priya hello and good evening, Banita good evening. और कौन कौन है लाइव जल्दी से आप टाइप इन कीजिएगा। Good evening Sonia, alright, type in करते रहें और मेरे को बताते रहें कि आप लोग लाइव हैं एंड ये सेशन आप देख रहे हैं। लगातार तीन घंटे तक हम आपके static gk से रिलेटेड मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है उनको हम यहां पर डिस्कस करने वाले हैं और कहीं पर कोई कंसेप्ट होगा तो उन कंसेप्ट्स को भी हम यहां पर डिस्कस करेंगे। Will make sure कि आप जो है अपने AFCAT के लिए बिल्कुल रेडी हो जाएं और इस बार जो है AFCAT पार। ऑलराइट, तो जितार्थ जय Hind and good evening, Nick Sharma, alright, Vikas जय हिंद। ऑलराइट, जल्दी से टाइप इन करते रहें, मेरे को बताते रहें कि आप लोग लाइव हैं एंड ये सेशन आप लाइव देख रहे हैं। गुड इवनिंग आनंद। एंड ये सेशन की शुरुआत हम करते हैं, लेकिन आज आपको पता ही है कि बेहद दुखी वाला दिन है, ठीक है, और साथ ही साथ we lost lots of our good soldiers in Pulwama attack. तो ये सेशन जो है हम उन्हीं को याद करते हुए जो है शुरू करते हैं। Let's have two minutes of silence for them so that हम उनको याद कर सके और साथ ही साथ प्रिपेयर कर सके हमारे आने वाले जो है बेटर फ्यूचर के लिए। Alright, so let's have a two minute silence and then we'll start off with the session. Good evening everyone. Alright, चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन। और लेकिन सेशन पे जाने से पहले मैं आपको बता दूं कि कल आपका जो है रिवीजन मैराथन में will be conducting maths और रीजनिंग, मैथ्स और रीजनिंग के दोनों ही क्वेश्चन हम यहां पर आपके कंडक्ट कराने वाले कल। ऑलराइट, एंड साथ ही साथ अब हम चलते हैं हमारे सेशन के ऊपर और पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आने वाला है। Let's see the first question. पहला क्वेश्चन आपका क्या है, लेकिन उससे पहले लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा, लाइक शेयर जरूर कीजिए। अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, do subscribe the channel. Can you tell most important topics for AFCAT which is not forget anyhow. Most important topics, ठीक है, हम बात करेंगे आज और वो सारे टॉपिक्स भी आपको धीरे धीरे पता चलते जाएंगे, ठीक है। uh, जो हमारे जो क्वेश्चंस है वो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स ही है। CDS के लिए भी है क्या ये sir? Yes of course Sonia, CDS, AFCAT, CAPF सभी एग्जाम्स के लिए, क्योंकि static gk वो आपका पोर्शन रहता ही है, चाहे आप कोई भी एग्जाम दे, ठीक है। static gk से आपके क्वेश्चंस आते ही आते हैं। तो पहला क्वेश्चन देखते हैं, आप समझ जाएंगे। ऐसा क्वेश्चन आप जो है हर एग्जाम में आप देखेंगे, AFCAT में तो आप देखेंगे, CDS, CAPF में भी आप देखेंगे। तो पहला क्वेश्चन आपके सामने है, Kathakali is a dance form traditionally associated with the state of. Kathakali एक नृत्य रूप है जो परंपरागत रूप से किस राज्य से जुड़ा है? और ऑप्शन है आपके सामने आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, केरला एंड तमिलनाडु। ऑलराइट, जल्दी से आंसर दीजिएगा, मेरे को बताइएगा इसका सही जवाब क्या है। और जैसे मैंने आपसे बोला था, इस टाइप के क्वेश्चन आपको लगभग हर एक एग्जाम में देखने को मिलते हैं, है ना, चाहे वो CDS का एग्जाम हो, चाहे CAPF का हो, चाहे AFCAT का एग्जामिनेशन हो। ऑलराइट, तो जल्दी से बताइएगा इसका सही जवाब क्या होगा। हम बात कर रहे हैं आपका कथकली की, तो कथकली जो है वो आपका कौन से स्टेट से जुड़ा हुआ है? जल्दी से अपने आंसर देते रहें और मेरे को बताते रहें। And my voice is breaking up, यहां से बिल्कुल सब बिल्कुल सही तरीके से चल रहा है, तो I can see there is no dropped frames. तो एक बार आप जो है दोबारा से रिफ्रेश कर लीजिएगा। इसका आंसर क्या होगा? What would be the right answer? <clears throat> इसका सही जवाब होगा आपका केरला। बिल्कुल सही बात है, कथकली जो है ये आपका डांस फॉर्म है जो कि केरला से है। और साथ ही साथ अगर हम बात करें, ये हिंदू परफॉर्मेंस आर्ट है जो कि आपका Malayalam speaking south western region of Kerala में आपका किया जाता है। और मेन एंड यंग बॉयज दोनों ही आपका इसका जो है पार्ट होते हैं। और ये बहुत खासियत है इसकी कि यहां पर males they also play the parts of females, ठीक है। तो कथकली की अगर हम बात करें तो आपका केरला से रिलेटेड है, it is related with Kerala. Alright, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। यस, बिल्कुल सही बात है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखिएगा, the headquarters of National Institute of Oceanography of India is located at. Bharat के राष्ट्रीय समुद्र विज्ञान संस्थान का मुख्यालय कहां स्थित है? ऑप्शन है आपके सामने न्यू दिल्ली, गोवा, कन्याकुमारी एंड हैदराबाद। जल्दी से आपको बताइएगा इसका सही जवाब क्या होगा। What would be the right answer? कहां पर आपका National Institute of Oceanography of India located है? गोवा, न्यू दिल्ली या कन्याकुमारी या फिर हैदराबाद? यस, बिल्कुल सही बात है। ऑलराइट, जल्दी से अपने आंसर देते रहे, मेरे को बताते रहे सही जवाब क्या होगा। What would be the right answer? कहां पर लोकेटेड है एनआईओआई यानी कि National Institute of Oceanography of India? तो यहां पर थोड़ा सा कंफ्यूजन लग रहा है, लेकिन यहां पर मैं आपको बता दूं, अगर आपने मेरी बात एक बार ध्यान से सुनी होती तो सबसे पहले मेरे मुंह से गोवा निकला था जब मैं दोबारा से ऑप्शंस रिपीट कर रहा था, because National Institute of Oceanography of India ये आपका जो है गोवा में लोकेटेड है। ऑलराइट, और इसके जो रीजनल सेंटर्स हैं, रीजनल सेंटर्स आपके कोची, मुंबई और विशाखापट्टनम में है। ऑलराइट, तो चलते हैं आगे और नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं।
Which is the largest Indian state in the north east in terms of area? क्षेत्रफल की दृष्टि से पूर्वोत्तर का सबसे बड़ा भारतीय राज्य कौन सा है? और आपके सामने ऑप्शंस हैं मिजोरम, मेघालय, अरुणाचल प्रदेश और असम। तो आपको इसका आंसर देना है, जल्दी बताइएगा। हम लार्जेस्ट स्टेट की बात कर रहे हैं नॉर्थ ईस्ट में, यानी कि पूर्वोत्तर के राज्यों में। तो बताइएगा इसका सही जवाब क्या होना चाहिए, what should be the right answer. और इजी क्वेश्चन है, और अगर आपने जो है मैप स्टडी किया है, if you have studied the map, आपको पता चल जाएगा इसका आंसर क्या होना चाहिए। बिल्कुल यहां पर हम बात कर रहे हैं आपका largest state of India in the north east. तो बेटा इसका जो सही जवाब होगा that would be Arunachal Pradesh. बिल्कुल सही बात है, काफी बच्चे यहां पर सी मार्क कर रहे हैं, बिल्कुल सी इसका सही जवाब होगा। अरुणाचल प्रदेश जो है वो आपका लार्जेस्ट स्टेट है in terms of area. Alright, तो यहां पर अगर हम देखें इसका आंसर हो जाएगा आपका सी। और अगर पॉपुलेशन की बात करें तो पॉपुलेशन सबसे ज्यादा है असम में, और उसके पीछे रीजन भी है। अगर हम बात करें why population is more in Assam, क्योंकि आप अगर देखें population is associated with the fertile plains. ठीक है, अगर हम देखें सबसे ज्यादा पॉपुलेशन कहां होती है, प्लेन्स रीजन में, क्योंकि वहां पर आपका अच्छे से you can do the agriculture, आप जो है कृषि कर सकते हैं, अपना पेट पाल सकते हैं। तो इसलिए जब भी हम पॉपुलेशन की बात करते हैं, ज्यादा पॉपुलेशन आपका कहां होगी, इन दी प्लेन्स रीजन, जहां पर आपका प्लेन्स होंगे। और असम में we have Brahmaputra plains, तो इसलिए आप यहां पर समझ सकते हैं कि यहां पर why we have the more population because of the Brahmaputra plains, क्योंकि यहां पर आपका ब्रह्मपुत्रा प्लेन्स लोकेटेड है। वहीं पर अरुणाचल प्रदेश की बात करें तो अरुणाचल प्रदेश जो है ये आपका एक हिली स्टेट है, it is a hilly states. और क्योंकि हिली स्टेट्स है, टेरेन बहुत डिफिकल्ट है, तो यहां पर लोएस्ट पर स्क्वायर किलोमीटर आपको पॉपुलेशन मिलेगी, यहाँ की, यानी कि यहां पर आपका पॉपुलेशन डेंसिटी काफी कम है अरुणाचल प्रदेश में। ऑलराइट, अगर हम सारे सेवन सिस्टर्स की बात करते हैं, ठीक है, चलिए, बिल्कुल बिल्कुल सही बात है विनय। ऑलराइट, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Next question is Asia sprint queen is nickname of which athlete? Asia की स्प्रिंट क्वीन किस एथलीट का उपनाम है? हिमा दास, पीटी उषा, मीराबाई चानू या फिर कर्णम महेश महेश्वरी? बताइएगा इसका सही जवाब क्या है, what is the right answer? Asia की स्प्रिंट क्वीन या एशिया स्प्रिंट क्वीन, ये निकनेम किसका है? जल्दी बताइएगा इसका सही जवाब क्या होगा, what would be the right answer? Hima Das, PT Usha, Mirabai Chanu या कर्णम महेश्वरी? तो बताइएगा इसका सही जवाब क्या होना चाहिए। Good evening Neelu, and do not forget to share the session. Share करते रहे, लाइक करते रहे अगर आपने अभी तक लाइक नहीं किया है। और हम बात कर रहे हैं एशिया की स्प्रिंट क्वीन की, तो एशिया की स्प्रिंट क्वीन कौन होगी? None other than PT Usha. बिल्कुल सही बात है, इसका आंसर होगा आपका बी, बी बिल्कुल सही जवाब होगा। Alright, the right answer would be B. और इसी के साथ साथ अगर हम बात करें तो इन्होंने बहुत सारे मेडल्स जीते हैं, जैसे 1979 के आपके नेशनल गेम्स में, 1980 के नेशनल गेम्स में, साथ ही साथ अगर हम बात करें तो ओलंपिक्स में she participated for the first time in 1980 Moscow में जब आपके गेम्स हुए थे और वहां पर इनका जो रैंक था that was fifth. Alright, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। राइट, चलिए next question is how much purse money was given to the recipient of Academy Award in 2019? 2019 में अकादमी पुरस्कार प्राप्त करने वालों को कितना पर्स मनी दिया गया था? और अगर हम बात करें आपका तो यहां पर है 2 लाख, 4 लाख, 1 लाख और 3 लाख। बिल्कुल, she is from India. तो बताइएगा इसका सही जवाब क्या है। हम बात कर रहे हैं अकेडमी पुरस्कार की। Yes edu circle, you will get the PDF. I want to clear my ground duty exam. Yes of course you will clear, don't worry Abhishek. अपनी तैयारी में लगे रहें, हमारे साथ मैराथन्स को अटेम्प्ट करते रहें और इसके बाद you will do wonders, आप बिल्कुल जो है अच्छा कर पाएंगे। ऑलराइट, तो यहां पर अगर हम बात करें इसका सही जवाब आपको देना है। हम बात कर रहे हैं आपका क्या, we are talking about Sahitya Akademi awards. Academy awards कहां मिलते हैं? साहित्य अकेडमी अवार्ड्स की हम बात कर रहे हैं। और अगर हम बात करें it is a literary honour, यानी कि आपका साहित्य के लिए दिया जाता है, लिटरेचर के लिए आपका दिया जाता है। और 2019 में अगर हम बात करें आपका तो 1 लाख रुपए इसके जो है प्राइस मनी था या पर्स मनी था। ठीक है, तो अगर हम यहां पर देखें right answer would be C. C बिल्कुल आपका सही जवाब होगा। साहित्य अकेडमी जो 22 हमारी भाषाएं दी गई है शेड्यूल 8 में, 8 शेड्यूल आपका कहां है? हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में है, जिसमें ऑफिशियल लैंग्वेजेस है and total number of languages are 22। तो 22 लैंग्वेजेस में और साथ ही साथ उसके साथ साथ इंग्लिश और राजस्थानी लैंग्वेज में जो आपकी बुक्स लिखी जाती है उसके लिए आपका ये दिया जाता है। 1954 में आपका अवार्ड कॉन्स्टिट्यूट किया गया था और इसका जो प्राइस मनी है वो 1 लाख रुपए है। ऑलराइट, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखिएगा। Dominic Thiem is a professional tennis player from dash. Dominic Thiem एक पेशेवर टेनिस खिलाड़ी है, कहां के? आपको बताना है। ऑप्शंस है आपके सामने ऑस्ट्रिया, रशिया, स्पेन या फिर जर्मनी। तो इसका आंसर दीजिएगा मेरे को, इसका सही जवाब क्या होगा? What would be the right answer? Dominic Thiem आपके कौन से देश के टेनिस प्लेयर हैं? ऑलराइट, जल्दी से अपने आंसर देते रहे और मेरे को बताते रहे सही जवाब क्या है। और साथ ही साथ अगर हम बात करें आपका तो what you need to do is like और शेयर करना ना भूलिएगा। जो भी बच्चे मेरे साथ अभी जुड़े हैं do share the session, share करते रहे, साथ ही साथ लाइक करते रहे। और हम बात कर रहे हैं आपका डोमिनिक थीम की। डोमिनिक थीम की अगर हम बात करें तो ये आपके वर्ल्ड में नंबर 3 रैंक इनको दिया गया है। और साथ ही साथ अगर हम बात करें तो second highest rated Austrian player है। तो ऑफकोर्स आंसर क्या होगा इसका? The right answer would be Austria. ठीक है, डोमिनिक थीम आपका कहां से है? ऑस्ट्रिया से है। ठीक है, स्पेन से नहीं है बेटा, ध्यान रखो। बहुत सारे बच्चे यहां पर स्पेन बोल रहे हैं, स्पेन से नहीं, Dominic Thiem is from Austria. ये आपके ऑस्ट्रियन प्लेयर हैं। और साथ ही साथ अगर हम बात करें तो world number one Thomas Muster के पीछे सेकंड हाईएस्ट ऑस्ट्रियन प्लेयर भी आपका हिस्ट्री में रहे। ऑलराइट, चलिए next question. The Commonwealth Games 2018 were held at which of the following places? राष्ट्रमंडल खेल 2018 निम्नलिखित में से किस स्थान पर आयोजित किए गए? गोल्ड कोस्ट, विक्टोरिया, कुआलालंपुर या एडिनबर्ग? तो आपको बताना इसका सही जवाब क्या होगा। What would be the right answer? कहां पर आपके 2018 के कॉमनवेल्थ गेम्स जो है वो आपका आ, आयोजित किए गए या फिर आपका जो है they were taken place. Alright, तो जल्दी से बताइएगा इसका सही जवाब क्या होना चाहिए। What should be right answer? And साथ ही साथ do not forget to like and share the session. Like और शेयर आप करते रहे। और हम बात कर रहे हैं आपका, we are talking about Commonwealth Games 2018। बिल्कुल सही बात है, यहां पर इसका आंसर होगा आपका गोल्ड कोस्ट, जो कि आपका ऑस्ट्रेलिया में है। और ऑस्ट्रेलिया में भी अगर हम बात करें तो क्वींसलैंड में है। ऑस्ट्रेलिया इन क्वींसलैंड आपका गोल्ड कोस्ट में आपका कॉमनवेल्थ गेम्स 2018 जो है ये आपके कंडक्ट किए गए। बिल्कुल A is the right answer. Next question, next question is Oyilattam is a folk dance from which state of India? Oyilattam Bharat के किस राज्य का लोक नृत्य है? और आपके सामने ऑप्शन है तमिलनाडु, कर्नाटका, केरला एंड महाराष्ट्र। तो बताइएगा इसका सही जवाब क्या होगा। What would be the right answer? बिल्कुल 2026 के जो है that would be also the take part in Australia. बिल्कुल, तो बताइएगा इसका सही, नहीं विक्टोरिया, यस बिल्कुल। बताइएगा इसका सही जवाब क्या होगा। What would be the right answer? Oyilattam ये आपका कौन से राज्य का लोक नृत्य है, यानी कि फोक डांस है। ऑलराइट, तो जल्दी से यहां पर अपने आंसर देते रहे और मेरे को बताते रहे सही जवाब क्या होना चाहिए। What should be the right answer? And यहां पर अगर हम देखें तो राइट आंसर क्या होगा? यस, काफी सारे सही जवाब आ रहे हैं। तमिलनाडु बिल्कुल सही जवाब होगा। ये आपका मदुरई है। मदुरई के साथ साथ अगर हम बात करें आपका तिरुनेलवेली, तिरुचिरापल्ली, वहां पर ये आपका जो है परफॉर्म किया जाता है। ऑलराइट, एंड इसके लिए जो है आपका there is a थाविल, एक इंस्ट्रूमेंट है जो कि आपका इसके लिए यूज किया जाता है। और इसमें रामायण और महाभारत की कहानियों को डिपिक्ट किया जाता है। रामायण और महाभारत की कहानियां जो है वो यहां पर पोर्ट्रे की जाती हैं। ऑलराइट, ऑलराइट, नेम से ए या सी लग रहा था बिल्कुल। तो केरला में तो आपका है ही नहीं, केरला की तो हमने अभी थोड़ी देर पहले बात की थी, तो ऑफकोर्स आपका तमिलनाडु होगा। हेडक्वार्टर्स ऑफ आईसीसी यानी कि International Cricket Council is located at, अंतरराष्ट्रीय क्रिकेट परिषद का मुख्यालय कहां स्थित है? लंदन, मेलबोर्न, मुंबई, दुबई या न्यूयॉर्क? तो आपको बता रहा है इसका सही जवाब क्या होगा। What would be the right answer?
आईसीसी का आपका जो मुख्यालय है वो कहां पर है, ये आपको बताना है। तो जल्दी से बताइएगा इसका सही जवाब क्या होगा। What would be the right answer? अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद का मुख्यालय की हम बात कर रहे हैं। तो ये काफी सारे आंसर यहां पर आ रहे हैं। दुबई तो बिल्कुल सही जवाब है इसका, Dubai is the right answer. ठीक है, इसका आंसर होगा आपका दुबई। और जो आईसीसी के आपके हेडक्वार्टर्स है वो आपका दुबई में लोकेटेड है। आईसीसी आप जानते हैं कि आपका जितने भी क्रिकेट के टूर्नामेंट्स होते हैं, चाहे वो टी ट्वेंटी में हो, चाहे वो आपका जो है डे मैचेस हो, ठीक है, या फिर आपके टेस्ट मैचेस हो, वो सब आपके आईसीसी कंडक्ट कराता है। और 104 मेंबर्स हैं आपके आईसीसी के। ऑलराइट, चलिए next question. The first Persian newspaper in India Miratul Akhbar was started by. Bharat में पहला फारसी अखबार मिरातुल अखबार किसके द्वारा शुरू किया गया? आपके सामने ऑप्शन है दादा भाई नारोजी, डब्ल्यू सी बनर्जी, राजा राम मोहन रॉय, ईश्वर चंद्र विद्यासागर। तो बताइएगा इसका सही जवाब क्या है? What is the right answer? पहला पर्शियन न्यूज़पेपर जिसका नाम है मिरातुल अखबार, वो किसके द्वारा शुरू किया गया? दादा भाई नारोजी, डब्ल्यू सी बनर्जी या फिर राजा राम मोहन रॉय, ईश्वर चंद्र विद्यासागर। ये चार ऑप्शन है, जल्दी से बताइएगा इसका सही जवाब क्या होना चाहिए। What should be right answer? और मैं देख रहा हूं काफी बच्चे अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं और इसी से मुझे ये अंदाजा हो रहा है कि इस बार आप AFCAT के एग्जामिनेशन में बहुत अच्छा परफॉर्म करने वाले हैं। You will do wonders in your AFCAT examination. ठीक है, तो जल्दी से आप टाइप इन करते रहे, मेरे को अपने आंसर्स बताते रहे। साथ ही साथ do not forget to like and share the session. और मेरा एक बहुत पुराना बच्चा जो है लाइव आ चुका है, ध्रुव राय, प्रणाम। I am good, thank you बेटा। तो जल्दी से बताते रहे यहां पर सही जवाब क्या होना चाहिए। What should be right answer? जल्दी से अपने आंसर देते रहे। तो इसका सही जवाब क्या होगा? What would be the right answer? Yes, अगर हम बात करें आपका तो right answer is Raja Ram Mohan Roy. तो ये आपका बिल्कुल सही जवाब है। यहां पर जो पहला पर्शियन पेपर है वो आपका इन्हीं के द्वारा शुरू किया गया था। और कल हमारे साथ जुड़िएगा मैथ्स और रीजनिंग की रिवीजन मैराथन के लिए। ऑलराइट, तो अगर हम बात करें राजा राम मोहन रॉय ने ही आपका जो है आ, ये अखबार मिरातुल अखबार जो है वो आपका शुरू किया था। और इसे शुरू करने के लिए इनके दोस्त जेम्स सिल्क बकिंघम ने इनकी मदद की थी। वीकली बेसिस पे ये आपका स्टार्ट हुआ था, हर हफ्ते ये अखबार निकलता था 1822 में। और राजा रामचंद्र मोहन रॉय की अगर हम बात करें तो राम मोहन रॉय जो है इनको फादर ऑफ इंडियन रेनेसां भी आपका कहा जाता है। ऑलराइट, चलिए next question is Milind Panho is a literary work which reflects conversation between. Milind Panho एक साहित्यिक कृति है जो निम्न के बीच संवाद को दर्शाती है। Menander and Buddha, Kanishka and Ashvaghosha, Menander and Nagasen, Kanishka and Nagarjuna. तो आपको बताना है इसका सही जवाब क्या होगा। What would be the right answer? Yes, of course I remember all my students Dhruv.
ऑलराइट, जल्दी से अपने आंसर देते रहे, मेरे को बताते रहे सही जवाब क्या होगा, what should be the right answer. And do not forget to like and share the session, like और शेयर करते रहे। ऑलराइट, तो जल्दी जल्दी शेयर करते रहे। और मैं देख रहा हूं लाइक्स नहीं आ रहे हैं भाई, पैंसठ बच्चे लाइव हैं और लाइक सिर्फ अभी तक चालीस हुए हैं। तो जल्दी से आप लाइक कीजिएगा जिन्होंने अभी तक लाइक नहीं किया है, और शेयर करते रहें। हम बात कर रहे हैं मिलिंद पानो की। मिलिंद पानो की अगर हम बात करें, ये आपका कन्वर्सेशन है, एक कन्वर्सेशन फॉर्म में लिखा हुआ है मिनांडर और नागसेन के बीच में। बिल्कुल सी इसका सही जवाब होगा, C would be the right answer. और अगर हम बात करें तो मिलिंद, मिनांडर और नागसेन, नागसेन एक बुद्धिस्ट संत थे और मिनांडर जो है वो इंडो ग्रीक किंग थे। तो इन दोनों के बीच में आपका जो है जो संवाद है या कन्वर्सेशन है उसको रिकॉर्ड किया गया। मिनांडर को ही आपका मिलिंद के नाम से जाना जाता था, इसीलिए इसका नाम पड़ा मिलिंद पानो। ऑलराइट, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Next question is the golden boy is the nickname of which Indian sports person? The golden boy किस भारतीय खिलाड़ी का उपनाम है? और आपके सामने है ऑप्शन विराट कोहली, महेश भूपति, पंकज अडवाणी या फिर वी आनंद। तो आपको बताना इसका सही जवाब क्या होगा, what would be the right answer. अपने आंसर देते रहे, मेरे को बताते रहे सही जवाब क्या होना चाहिए। गोल्डन बॉय किस भारतीय खिलाड़ी का उपनाम है? तो जल्दी से बताएगा इसका सही जवाब क्या होना चाहिए। जल्दी जल्दी अपने आंसर्स यहां पर टाइप इन करते रहे और टाइप इन करके मेरे को बताते रहे। साथ ही साथ do not forget to share and like the session. Likes बढ़ रहे हैं लेकिन अभी भी काफी बच्चे ऐसे जिन्होंने लाइक नहीं किया है, तो do like the session, like करते रहे एंड साथ ही साथ शेयर करते रहे सेशंस को अपने फ्रेंड्स के साथ। और अगर हम बात करें यहां पर टेलीग्राम आईडी और PDF, yes of course you will get the PDF, don't worry Abhishek, ठीक है। ए बिल्कुल नहीं है, बिल्कुल सही बात है, ए बिल्कुल नहीं है, महेश भूपति भी नहीं है और वी आनंद भी नहीं है। इसका आंसर होगा आपका पंकज अडवाणी। इसका आंसर क्या है? Pankaj Advani is the right answer. Billiards और स्नूकर प्लेयर है, है ना, गोल्डन बॉय। अगर हम बात करें बिलियर्ड्स और स्नूकर प्लेयर है पंकज अडवाणी, और साथ ही साथ 22 टाइम्स, ठीक है, ट्वेंटी सेकेंड टाइम आपका वर्ल्ड चैंपियन भी रह चुके हैं, इसलिए इनका नाम गोल्डन बॉय पड़ा। और इनको राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड दिया गया था 2006 में, पद्मश्री दिया गया था 2009 में और पद्म भूषण दिया गया था 2018 में। तो ऑफकोर्स गोल्डन बॉय जो है ये निकनेम है आपका पंकज अडवाणी का। और नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चल दिए हम, who wrote the book India an introduction? India एक इंट्रोडक्शन ये किसने पुस्तक लिखी? और आपके सामने है लाल कृष्ण अडवाणी, खुशवंत सिंह, जयराम रमेश या फिर एपीजे अब्दुल कलाम। ऑलराइट, तो जल्दी बताएगा इसका सही जवाब क्या है, what is the right answer, और जल्दी जल्दी अपने आंसर्स देते रहें। ऑलराइट आनंद, ठीक है, जल्दी से आंसर दीजिएगा, मेरे को बताइएगा सर जी आप टेलीग्राम चैनल खोल दीजिए ना प्लीज। ऑलराइट ध्रुव, ठीक है, आ, ठीक है। एक्चुअली में ऐसा है ना कि टेलीग्राम चैनल के साथ साथ फिर उसको मैनेज भी करना पड़ता है, तो of course I I start my Telegram channel, बहुत जल्द मैं अपना टेलीग्राम चैनल भी शुरू कर दूंगा। ऑलराइट, तो जल्दी से बताएगा यहां पर सही जवाब क्या होगा, what would be right answer. अपने आंसर्स देते रहे और साथ ही साथ मेरे को यहां पर बताते रहे। निकनेम की बात कर रहे हैं बेटा Anant, we are talking about the nickname. और यहां पर अगर हम बात करें आपका इंडिया एंड इंट्रोडक्शन, ये बुक किसने लिखी, तो ये हम बात कर रहे हैं आपका। तो यहां पर सब बच्चे कंफ्यूज हो गए, लेकिन विनय का जवाब बिल्कुल सही है। यहां पर हम बात कर रहे हैं खुशवंत सिंह की। ये जो बुक है इसके राइटर हैं खुशवंत सिंह और इन्होंने जो है इंडिया एंड इंट्रोडक्शन ये बुक आपका लिखी। साथ ही साथ ये स्टोरी है आपका लैंड एंड इट्स पीपल की, यानी कि आपका right from the ancient times और आज के समय तक जो हमारे जो पूरे जो स्टोरी है वो आपका लिखी है। साथ ही साथ अगर हम बात करें तो right from the starting ancient time से लेकर अब तक की, ठीक है। मैनेज मैं कर लूंगा, आप खाली करेक्टेड रहना, कनेक्टेड रहना। ऑल राइट ध्रुव, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Next question is Indian museum is situated in which state? भारतीय संग्रहालय किस राज्य में स्थित है? ऑप्शन है राजस्थान, दिल्ली, महाराष्ट्र या फिर वेस्ट बंगाल। ठीक है, हाँ मिल जाएगी, डू नॉट वरी, आपको पीडीएफ भी मिल जाएगी, लेकिन अभी मेरे साथ ये क्वेश्चंस अटेम्प्ट करते रहे। ऑलराइट, तो जल्दी जल्दी क्वेश्चन अटेम्प्ट कीजिएगा, ऐसा ना हो कि पीडीएफ जो है वो आपको काफी टाइम बाद मिले, है ना, वो कन्वर्ट होने में थोड़ा सा टाइम लगता है। तो ऑफकोर्स पीडीएफ के भरोसे ना रहे और मेरे को बताते रहे इसका सही जवाब क्या होगा, what would be the right answer. मेरे साथ जुड़े रहे और साथ ही साथ ये क्वेश्चंस अटेम्प्ट करते रहे। मैं देख रहा हूं 70 के करीब जो है they are live right now with us, लेकिन लाइक्स नहीं आ रहे हैं, तो लाइक कीजिएगा और साथ ही साथ शेयर भी कीजिएगा। अब यहां पर अगर हम बात करें तो यहां पर एक कैच था और वो बहुत बड़ा कैच क्या है, हमने बात करी स्टेट। ठीक है, काफी बच्चे यहां पर दिल्ली बोल रहे हैं, Delhi is a union territory, है ना, दिल्ली क्या है आपका यूनियन टेरिटरी है, तो फिर आपका बी कैसे आंसर हो जाएगा। पीडीएफ कहां आएगी, I will ask them to share on the Telegram channel, साथ ही साथ ऑन द व्हाट्सएप आल्सो। ठीक है, अब अगर यहां पर बात करें तो इसका आंसर क्या होगा, West Bengal will be the right answer. ठीक है, इस बात को समझो, पहले क्वेश्चन को पढ़ो, इसलिए मैं कहता हूं भाई क्वेश्चन को पहले ध्यान से पढ़ लिया करो, क्योंकि अगर आप क्वेश्चन पढ़ोगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि भाई सही जवाब क्या होना चाहिए, है ना। तो वहां पर वो स्टेट बोल रहा है, स्टेट तो वही, अगर हम बात कर रहे हैं दिल्ली की, Delhi is not a state, Delhi is a union territory, तो वो आंसर नहीं होगा। ठीक है, तो इंडियन म्यूजियम की बात करें, कोलकाता में, वेस्ट बंगाल में आपका लोकेटेड है। स्टार्टेड में ये इसको इंपीरियल म्यूजियम कहा जाता था कलकत्ता में। एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल ने इसकी शुरुआत की थी और सबसे पहले इसके जो फाउंडर थे उनका नाम है नाथनील वालिश। ठीक है, यस। चलिए चलिए next question is, WhatsApp group की लिंक मिलेगी क्या? ध्रुव, व्हाट्सएप ग्रुप जो है वो आपका अब तो फिल है, पूरा फुल आपका चल रहा है, ठीक है। आप हमारे साथ जुड़े रहिए हमारे टेलीग्राम ग्रुप के साथ ही। चलिए बंगाल से good evening sir, alright thank you. Which of the following is not an advantage of e commerce? आपको बताना है इनमें से कौन सा ई कॉमर्स का फायदा नहीं है। पहला है cost saving and price reduction, wider choice, late response to customer needs, improved customer service. लागत बचत और कीमत में कमी, व्यापक विकल्प, ग्राहक की जरूरतों के लिए देर से प्रतिक्रिया, बेहतर ग्राहक सेवाएं। तो आपको बताना है इसका आंसर क्या होगा। What would be the right answer? जल्दी बताएगा इसका सही जवाब क्या होना चाहिए। What should be the right answer? अपने आंसर देते रहें और मेरे को बताते रहें सही जवाब क्या होना चाहिए। तो वी आर टॉकिंग अबाउट, हम किसकी बात कर रहे हैं? आपका ई कॉमर्स की बात कर रहे हैं, यानी कि जो हम इलेक्ट्रॉनिक तरीके से आपका जो है व्यापार करते हैं, या फिर आपका commerce is, you know, commerce is जो लेन देन होता है, है ना, बाजारी जो लेन देन होता है। तो ऑफकोर्स अगर हम यहां पर बात करें आपका, तो ई कॉमर्स आपका कॉस्ट सेविंग और प्राइस रिडक्शन तो होता ही है, ठीक है, ये तो होता ही है। वाइडर चॉइस है, आपको बहुत सारी चॉइस मिलती है। अमेजन वगैरह आप यूज करते होंगे, है ना, अमेजन है और आपका जो है वी हैव दी फ्लिपकार्ट। तो of course you get a wider choice. अगर आप एक मोबाइल के शॉप पर जा रहे हैं तो उसके पास लिमिटेड चॉइस है। वहीं पर ऑनलाइन अगर आप खरीदारी करते हैं तो आपके पास बहुत सारी चॉइसेस होती है। आप जो है ओप्पो, वीवो या आईफोन तक भी आप ले सकते हैं, ठीक है। तो ऑफकोर्स वाइडर चॉइस होती है। वहीं पर अगर हम बात करें इंप्रूव्ड कस्टमर सर्विसेज, क्योंकि आप सीधा मेल ड्रॉप कर सकते हैं, उनको कॉल कर सकते हैं, and there is a dedicated helpline also. Plus अगर हम बात करें ये इसका जो है that is not an advantage. Late response to customer needs, ये तो होता ही नहीं है, ठीक है। तो अगर हम बात करें आपका, तो right answer would be C, ठीक है, क्योंकि नॉट एन एडवांटेज पूछा था तो सी इसका सही जवाब होगा। और कल हमारे साथ जुड़िएगा मैथ्स और रीजनिंग के रिवीजन मैराथन के लिए, और इस बार AFCAT पार, और कल भी हम आपके सामने रहेंगे शाम के पांच बजे से लेकर और रात के आठ बजे तक। ऑलराइट, तो ललित सर और अमित सर दोनों ही आपकी जो है क्लास लेंगे, ठीक है। चलिए next question is, next question आप देखिएगा, Who was the first woman among the following to get Ashok Chakra? निम्न में से अशोक चक्र पाने वाली प्रथम महिला कौन थी? और आपके सामने ऑप्शन है किरण बेदी, भावना सिंह, दुर्गा शक्ति नागपाल या फिर कमलेश कुमारी। तो जल्दी बताएगा इसका सही जवाब क्या है, what is the right answer, और देखते हैं इसका सही जवाब क्या होना चाहिए। अशोक चक्र पाने वाली प्रथम महिला कौन थी? तो आपके सामने है ऑप्शन किरण बेदी, भावना सिंह, दुर्गा शक्ति नागपाल और कमलेश कुमारी। ऑलराइट, तो जल्दी से अपने आंसर देते रहें और मेरे को बताते रहें। साथ ही साथ आप यहां पर लाइक और शेयर भी करते रहें। लाइक्स आने का सिलसिला जो है वो आपका थम्स आ गया है और बहुत सारे बच्चे 70, more than 70 people are live right now, और लाइक्स जो है वो अभी सिर्फ 54 ही पहुंचे हैं। तो जल्दी से इसको 70 के पार करते हैं, है ना। इस बार AFCAT पार, साथ ही साथ लाइक्स भी 70 के पार। तो जल्दी से अपने जो है लाइक्स बढ़ाते रहें। अगर आपने अभी तक लाइक नहीं किया है, do like the session, साथ ही साथ शेयर कीजिएगा सेशन को और हम बात कर रहे हैं आपका, we are talking about first women जिन्होंने कि आपका अशोक चक्र जीता। बिल्कुल इसका आंसर जो है right answer would be first women among the following, among the following to win और टू गेट अशोक चक्र। तो इनमें से अगर हम बात करें तो Kamlesh Kumari is the right answer. CRPF में थी ये, she was from the CRPF, और 2002 में इनको जो है अशोक चक्र दिया गया था, जो कि आपका 1950 में आपका जो है स्टार्ट किया गया, ठीक है। नहीं, ऑलराइट विनय, तो अगर हम यहां पर बात करें Kamlesh Kumari is the was the first women to get Ashok Chakra. चलिए next question, kiwi is considered as national icon of which of the following countries? Kiwi को निम्नलिखित देशों में से किसका राष्ट्रीय आइकन माना जाता है? न्यूजीलैंड, फिलीपींस, नीदरलैंड्स या फिर ओमान। तो जल्दी से आंसर दीजिएगा, इसका सही जवाब क्या है, what is the right answer, और जल्दी से आंसर देते रहे। बेटा जब अमंग की बात आ जाती है ना, अमंग मतलब आपके पास चार ऑप्शन है, इन चारों में से पहले किसको मिला, समझ रहे हो, you are getting my point. इन चारों में से अमंग द फॉलोइंग, तो इसलिए क्वेश्चन को देखो, ठीक है, क्वेश्चन को पहले देखो और उसके बाद फिर आंसर करो। तो कीवी जो है वो आपका किस देश का नेशनल आइकन माना जाता है? न्यूजीलैंड, फिलीपींस, नीदरलैंड्स या फिर ओमान। और इसका आंसर होगा, बिल्कुल सही बात है आपका, New Zealand is the right answer. बिल्कुल, इसके लिए तो सभी 100% श्योर है आपका जो है न्यूजीलैंड जो है इसका बिल्कुल सही जवाब होगा। और अगर हम बात करें आपका तो कीवी जो है वो इंटरनेशनली यूज किया जाता है न्यूजीलैंड के लिए, है ना। कीवी जो है वो वहां पर पाई जाती है, फ्लाइटलेस बर्ड्स हैं और ये आपका न्यूजीलैंड में मिलती है एंड they can not fly, ठीक है, ये आपका उड़ नहीं सकती है। चलिए next question, in which of the following years was the Fit India movement launched by Ministry of Youth Affairs and Sports, Government of India? निम्नलिखित में से किस वर्ष भारत सरकार ने युवा मामले और खेल मंत्रालय द्वारा फिट इंडिया मूवमेंट का शुरुआत की थी? 2020, 2019, 2001 या 2018? तो इसका आंसर दीजिएगा, मेरे को बताइएगा इसका सही जवाब क्या होगा, what would be the right answer. तो जल्दी से अपने आंसर देते रहे, मेरे को बताते रहे कि कौन से सन में आपका जो है फिट इंडिया मूवमेंट जो है वो उसकी शुरुआत की गई थी। जल्दी से देखते हैं इसका आंसर क्या होगा, what would be the right answer. And जल्दी से जिन बच्चों ने अभी तक लाइक नहीं किया है जल्दी से लाइक कीजिएगा, अभी तक 70 लाइक्स नहीं हुए हैं, है ना, 8 लाइक्स की कमी है। तो अगर आपने अभी तक लाइक नहीं किया है जल्दी से आप लाइक कीजिएगा, साथ ही साथ शेयर कीजिएगा सेशन को। और हम यहां पर बात कर रहे हैं, we are talking about the Fit India movement. तो फिट इंडिया मूवमेंट आपका बिल्कुल सही बात है 2019 में आपका शुरू किया गया था, 2019 में आपका जो है भारत सरकार ने इसको लॉन्च किया था, ठीक है, Ministry of Youth Affairs and Sports ने, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Next question is, The Kamaicha is a bowed lute played by the Manganiyars of, आपको बताना है कमाइचा के मांगणियार, मतलब कमाइचा डैश के मांगणियार द्वारा बजाई जाने वाली एक झुकी हुई वीणा है। आपको बताना है इसका आंसर क्या होगा। What would be the right answer? Western Rajasthan, West Kerala, West Bihar या वेस्ट गोवा। आपको बताना है इसका सही जवाब क्या होगा। What would be the right answer? What would be the right answer? जल्दी से अपने आंसर दीजिएगा, मेरे को बताइएगा सही जवाब क्या है। Do not forget to share the session, share जरूर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ। तो देखते हैं इसका सही जवाब क्या होना चाहिए। कमाइचा ये कौन, कहां के जो आपके मणियार हैं वो आपके बजाते हैं। तो जल्दी से अपने आंसर देते रहे, मेरे को बताते रहे सही जवाब क्या होना चाहिए। What should be the right answer? And यहां पर अगर हम बात करें तो इसका सही जवाब होगा आपका the right answer is A, बिल्कुल पश्चिमी राजस्थान या west Rajasthan, that is the right answer. And यहां पर ए को पूरा जो है आपके आंसर्स को आपके पूरे मार्क्स मिल जाएंगे। 7 पीएम क्लास होगी आपकी ऐप पर, नहीं नहीं लूं, आज मैं यहां पर क्लास ले रहा हूं तो वहां पर क्लास नहीं लूंगा, ठीक है। तो अगर हम बात करें कमाइचा जो है ये आपका झुकी हुई वीणा है, ये आपका ल्यूट है जो कि मंगलार्स जो है वो आपके बजाते हैं वेस्टर्न राजस्थान में। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है कि ये माना जाता है कि ये सबसे ओल्डेस्ट इंस्ट्रूमेंट है। कुछ स्कॉलर्स मानते हैं कि ये आपका जो है सबसे ओल्डेस्ट इंस्ट्रूमेंट है और रावण हट्टा के बाद, ठीक है। इसी के साथ साथ अगर हम बात करें तो जो राजस्थानी म्यूजिक है उसमें आपका जब भी, भी आप राजस्थान विजिट करेंगे तो वहां के फोक म्यूजिक में आप जो है इसको जरूर देखेंगे। साथ ही साथ अगर हम बात करें इसमें आपके 10 से 17 स्ट्रिंग्स होती है और जिसमें कि मेन स्ट्रिंग आपका 3 ही होती है। ऑलराइट, एंड ये जो गोट होती है उसके इंटेस्टाइन से बनाई जाती है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Next question is name the first female amputee to climb Mount Everest. Mount Everest में चढ़ने वाली पहली चिनांगनीत महिला का नाम बताएं। ऑप्शन है पूर्णा मालवत, अंशु जमसे जमसेनपा, अरुणिमा सिन्हा, प्रेमलता अग्रवाल। तो आपको बताना है फर्स्ट एम्प्यूटी जिन्होंने कि आपका जो है माउंट एवरेस्ट की को क्लाइंब किया। एम्प्यूटी मतलब जिनके हाथ या पैर जो है वो आपका नहीं होते हैं या वो किसी एक्सीडेंट में आपका कट जाते हैं। तो amputee, first amputee, first female amputee to climb the mount. Right answer. अपने आंसर्स देते रहे और मेरे को बताते रहे सही जवाब क्या होना चाहिए। ऑलराइट, तो we are talking about the answers. अपने आंसर्स देते रहे और मेरे को बताते रहे सही जवाब क्या होना चाहिए। एंड यस, बिल्कुल सही बात है, यहां पर इसका जो राइट आंसर होगा that would be Arunima Sinha. बिल्कुल सही बात है, Arunima Sinha is the right answer.
ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Next question is Wembley Stadium is located in. Wembley Stadium कहां स्थित है? लंदन, वॉशिंगटन डीसी, मैक्सिको या फिर बीजिंग? तो आपको बताना है इसका सही जवाब क्या होगा। What would be the right answer? जल्दी से अपने आंसर दीजिएगा। What should be the right answer? जल्दी से आंसर दीजिएगा। वेम्बले स्टेडियम की हम बात कर रहे हैं, we are talking about Wembley Stadium. तो जल्दी से अपने आंसर देते रहे और बिल्कुल मैं कहीं नहीं गया, मैं यही हूं। ऑलराइट, चलिए आंसर दीजिएगा। वेम्बले स्टेडियम की हम बात कर रहे हैं, लंदन, वॉशिंगटन डीसी, मैक्सिको या फिर आपका बीजिंग। तो हम बात कर रहे हैं आपका <clears throat> वेम्बले, वेम्बले से ही आप समझ जाएं, Wembley is a place in UK, London में आपकी जगह है वेम्बले और वहीं पर आपका वेम्बले स्टेडियम जो है ये आपका लोकेटेड है। ठीक है, अगर हम बात करें Wembley is located in London और ये 2007 में आपका जो है खुला था। एंड साथ ही साथ अगर हम बात करें ये फुटबॉल स्टेडियम है और यहां पर आपके फुटबॉल मैचेस होते हैं। साथ ही साथ आपके इंग्लैंड के जितने भी आपके नेशनल मैचेस होते हैं वो भी यहां पर आपके खेले जाते हैं। ऑलराइट, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Next question is who wrote the book India a wounded civilization? India a wounded civilization ये पुस्तक किसने लिखी? ऑप्शन है आपके सामने सुशील कुमार, सत्येंद्र कांत, एपीजे अब्दुल कलाम या फिर वीएस नायपॉल। बताइएगा इसका सही जवाब क्या होगा। What would be the right answer? India a wounded civilization ये पुस्तक के लेखक कौन है? और अपने आंसर्स देते रहे, मेरे को बताते रहे सही जवाब क्या होना चाहिए। साथ ही साथ लाइक्स आने का सिलसिला थमना नहीं चाहिए, लाइक करते रहिएगा और जिन्होंने एक बार लाइक कर दिया है वो दोबारा लाइक ना करे, ठीक है। और साथ ही साथ शेयर जरूर कीजिएगा, do share the session as well, share भी करते रहे सेशन को। और हम बात कर रहे हैं आपका बुक की, इंडिया अ वुंडेड सिविलाइजेशन। तो इसका जो सही जवाब होना चाहिए वो क्या होना चाहिए, जल्दी से देखते हैं इसका सही जवाब क्या है। What is the right answer? And yes, इसका आंसर होगा VS Naipaul. D is the right answer. जो आपका इंडिया वुंडेड सिविलाइजेशन है 1977 में ये बुक जो है वो आपका वीएस नायपॉल ने आपका लिखी थी। साथ ही साथ अगर हम बात करें तो 1971 में इनको जो है आपका बुकर प्राइज भी दिया गया था। 1990 की बात करें तो इनको नाइटहुड दिया गया था फॉर दी लिटरेचर। 1993 में इन्होंने David Cohen British literature prize भी जीता और 2001 में इनको नोबेल प्राइज फॉर लिटरेचर भी मिल चुका है। We are talking about V S Naipaul. ठीक है, next question, the Sastra Ramanujan prize is awarded in the field of. Sastra Ramanujan पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है, किस क्षेत्र में योगदान के लिए दिया जाता है? मैथमेटिक्स, डांस, लिटरेचर या फिर केमिस्ट्री? बताइएगा इसका सही जवाब क्या होगा। What would be the right answer? जल्दी से अपने आंसर दीजिएगा और मेरे को बताइएगा सही जवाब क्या होना चाहिए।
शस्त्र या फिर शास्त्र, ये रामानुजन प्राइज है और ये किसमें दिया जाता है? Is the session going to be helpful for CDS? Yes Mir Osman. Alright, सभी ये, ये जितने भी क्वेश्चंस आप देख रहे हैं बेटा, all these questions come in your all the exams. और बिल्कुल रामानुजन की बात आ गई तो ऑफ कोर्स अगर हम बात करें इसका आंसर क्या होना चाहिए? मैथमेटिक्स होना चाहिए। रामानुजन जो है he was a great mathematician और इसीलिए शस्त्र या शास्त्र रामानुजन प्राइज जो है ये आपका मैथमेटिक्स के फील्ड में ही आपका दिया जाता है। 2005 से ये आपका दिया जा रहा है जो यंग मैथमेटिशियंस हैं उनको। ऑलराइट, एंड अगर हम बात करें तो इसको जो फाउंडे-, फाउंडेशन है वो है Shanmugh art science technology and research academy के द्वारा, तो उसी के शॉर्ट फॉर्म में शास्त्र इसको कहा जाता है। और ये आपका कुंभकोणम है, अ, इंडिया में, वहां पर आपका लोकेटेड है। ऑलराइट, चलिए next question. Roshan Kumari is an exponent of which Indian classical dance form? Roshan Kumari किस भारतीय शास्त्रीय नृत्य शैली की प्रतिपादक है? ऑप्शन है कथकली, भरतनाट्यम, ओडिसी या फिर कथक। तो बताइएगा इसका सही जवाब क्या होना चाहिए? What should be the right answer? हम रोशन कुमारी जी के बारे में बात कर रहे हैं, तो ये आपका कौन से भारतीय शास्त्रीय नृत्य से आपका जुड़ी हुई है, उसकी प्रतिपादक है। तो जल्दी से बताइएगा इसका सही जवाब क्या होना चाहिए? What should be right answer? And आपके आंसर्स आने शुरू हो जाने चाहिए थे अब तक, तो सब गूगल करने बैठ जाते हैं क्या? अब क्वेश्चन देखते ही मेरे को ऐसा लगता है कि you start googling the answers. ठीक है, तो अगर हम बात करें यहां पर we are talking about the Roshan Kumari. तो रोशन कुमारी की अगर हम बात करें तो इसका राइट आंसर क्या होगा? अभी तक नहीं आया मेरे पास। यस, अजय ने मेरे को सही जवाब दिया यहां पर, इसका सही जवाब होगा आपका कथक। ठीक है, रोशन कुमारी की बात करें तो ये आपका जो है कथक की प्रतिपादक या उसकी एक्सपोनेंट है। और अगर हम बात करें तो इनका, अ, जो पूरा नाम है रोशन कुमारी फकीर मोहम्मद, ये इनका पूरा नाम है। ये डांसर है, एक्टर है और कोरियोग्राफर भी है और साथ ही साथ कथक के साथ आपका जुड़ी हुई है। जयपुर घराना को फॉलो करती है और नृत्य कला केंद्र मुंबई में आपका जो है कथक के लिए एक आपका सेंटर है जो कथक को प्रमोट करता है, कथक वहां पर सिखाया भी जाता है, तो उसकी फाउंडर भी है नृत्य कला केंद्र की। ऑलराइट, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं। Next question is which Indian state is known as granary of India? Bharat के कौन से राज्य को अन्न भंडार के रूप में जाना जाता है? पंजाब, केरला, मध्य प्रदेश और तमिलनाडु। तो ये तो इजी सा क्वेश्चन है, तो जल्दी से अपने आंसर दीजिएगा, मेरे को बताइएगा इसका सही जवाब क्या होना चाहिए। What should be right answer? अपने आंसर्स देते रहे और मेरे को बताते रहे सही जवाब क्या होगा, कौन से स्टेट को आपका जो है ग्रेनरी ऑफ इंडिया कहा जाता है। तो देखते हैं कौन इसका सही जवाब दे रहा है। अपने आंसर्स देते रहे और मेरे को बताते रहे सही जवाब क्या होना चाहिए। What should be right answer? और बहुत इजी क्वेश्चन, डी, डी कैसे होगा बेटा? डी नहीं, इसका आंसर होगा A. Yes, A is the right answer. ठीक है, अगर हम इसके राइट आंसर की बात करें तो ए यानी कि पंजाब बिल्कुल सही जवाब है। अगर हम बात करते हैं पर हेक्टेयर प्रोडक्टिविटी की, ठीक है, अगर हम बात करें पर हेक्टेयर प्रोडक्टिविटी की तो सबसे ज्यादा पंजाब में है, चाहे वो वीट की हो चाहे वो आपका राइस की हो। ठीक है, तो इसलिए इसको ग्रेनरी ऑफ इंडिया भी आपका कहा जाता है। बिल्कुल ग्रेनरी ऑफ इंडिया कहा जाता है क्योंकि यहां पर फूड क्रॉप्स, जिसमें मैंने आपसे बात करी आपका वीट और राइस, और दोनों की ही पर हेक्टेयर प्रोडक्टिविटी यहां पर सबसे ज्यादा है। सबसे ज्यादा जो ग्रीन रेवोल्यूशन जो लेकर आए, ठीक है, जो ग्रीन रेवोल्यूशन आया, तो अगर हम बात करें तो ये आपका जो है आया कहां से? पंजाब से। पंजाब है, हरियाणा है, वेस्टर्न यूपी है, ठीक है, ये वो रीजन्स हैं, ठीक है, जहां पर basically you know we have the per hectare productivity जो काफी ज्यादा है, खासकर पंजाब में। और अगर आप देखेंगे तो मैक्सिमम आपका जो है 11% राइस यहां पर होता है, 19.5% वीट आपका यहां पर होता है, और इसको ब्रेड बास्केट ऑफ इंडिया भी कहा जाता है। ऑलराइट, <clears throat> चलिए next question is the language Idu Mishmi is spoken in the state of. Idu Mishmi Bharat Bharat की भाषा राज, किस राज्य में बोली जाती है? और ऑप्शन है आपके सामने मध्य प्रदेश, केरला, पंजाब और अरुणाचल प्रदेश। तो जल्दी बताइएगा इसका सही जवाब क्या है, what is the right answers, and जल्दी जल्दी अपने आंसर दीजिएगा। इदु मिशमी की बात कर रहे हैं, ये कौन से राज्य में बोले जाने वाली भाषा है? तो अपने आंसर्स कमेंट करते रहे और मेरे को बताते रहे। मैंने भी कैंटीन से ही ली है, ऑलराइट, फौजी आदमी हूं तो मैं भी कैंटीन यूज करता हूं। ऑलराइट, जल्दी से मेरे को बताइएगा इसका सही जवाब क्या है, what is the right answer. अपने आंसर देते रहे और मेरे को बताते रहे सही जवाब क्या होना चाहिए। यस, इदु मिशमी की हम बात कर रहे हैं। इदु मिशमी जो है ये आपका कहां बोली जाती है? It is spoken in Arunachal Pradesh. बिल्कुल सही बात है, इसका आंसर होगा आपका डी। नहीं बेटा, केरला नहीं होगा, अरुणाचल प्रदेश होगा। और साथ ही साथ अगर हम बात करें तो बहुत एक छोटा सा एरिया है, एक छोटे से रीजन है जहां पर यह आपका बोला जाता है और बहुत कम लोग हैं जो इसको बोलते हैं। ठीक है, स्मॉल लैंग्वेज ग्रुप है जो कि आपका इदु मिशमी बोलते हैं अरुणाचल प्रदेश में। ठीक है, चलिए next question is minorities rights day is observed on. Bharat में अल्पसंख्यक अधिकार दिवस किस दिन मनाया जाता है? 25 जुलाई, 18 दिसंबर, 7 नवंबर और 15 दिसंबर। तो बताइएगा इसका सही जवाब क्या है, what is the right answer. जल्दी से बताइएगा इसका सही जवाब क्या होना चाहिए। माइनॉरिटीज डे आपका कब मनाया जाता है, कब ऑब्जर्व किया जाता है? तो अपने आंसर्स देते रहे और मेरे को बताते रहे। साथ ही साथ लाइक्स आने का सिलसिला नहीं रुकना चाहिए, नहीं थमना चाहिए। अगर आपने अभी तक लाइक नहीं किया है, do like the session and साथ ही साथ what you need to do is share the session as much as possible. ठीक है, शेयर करते रहे सेशन को। और हम बात कर रहे हैं आपका माइनॉरिटीज राइट्स डे की, यानी कि अल्पसंख्यक अधिकार दिवस की। तो हमारे पूरे कॉन्स्टिट्यूशन की अगर हम बात करें, फंडामेंटल राइट्स में मेरे को कमेंट में बताइएगा फंडामेंटल राइट्स में वो कौन से ग्रुप ऑफ आर्टिकल्स हैं जो कि माइनॉरिटीज के राइट्स के लिए हैं। तो बताइएगा इसका सही जवाब क्या होगा, एंड उन आर्टिकल्स को भी यहां पर कमेंट में मेरे को लिखकर बताइएगा कौन से आर्टिकल्स माइनॉरिटीज के राइट्स के लिए आपके दिए गए हैं। ऑलराइट, तो अगर हम यहां पर बात करें, यस हम बात कर रहे हैं आपका 18 दिसंबर की। 18 दिसंबर को भारत में अल्पसंख्यक अधिकार दिवस जो है वो आपका मनाया जाता है, ठीक है, या ऑब्जर्व किया जाता है। तो अभी तक मेरे पास आंसर नहीं आया है, है ना, तो आंसर दीजिएगा हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में कौन से आर्टिकल्स हैं जो माइनॉरिटीज से रिलेटेड है, उनके राइट्स से रिलेटेड है। बिल्कुल सही बात है, 29 एंड 30, बिल्कुल बिल्कुल आर्टिकल 29 एंड 30, और उसमें भी जो मेजर आर्टिकल है that is 30, ठीक है। और माइनॉरिटीज कितने प्रकार की हो सकती है इंडिया में? How many minorities? Minorities को हम किस आधार पे आपका कर सकते हैं? माइनॉरिटी कौन कहलाएगी? माइनॉरिटीज कौन है? किस आधार पर हमारे यहां पर माइनॉरिटीज को क्लासिफाई किया जा सकता है, यह भी बताइएगा। 29, 30, इंपॉर्टेंट is 30, 29 सभी के लिए, लेकिन जो एक्चुअल माइनॉरिटीज के लिए जो आर्टिकल है वो है मोर 30, ठीक है। ज्यादा जो आपका आर्टिकल है जो सबके लिए है वो है आपका 30। एंड साथ ही साथ अगर हम बात करें आपका तो 29 जो है वो 29th article वो सभी के लिए है। Yes, linguistic and linguistic and population, population नहीं, रिलीजियन, ठीक है। हमारे यहां पर दो ही आधार हो सकते हैं माइनॉरिटीज के लिए, या तो रिलीजियन, रिलीजियस माइनॉरिटीज होंगी, या फिर आपका लैंग्वेज यानी कि लिंग्विस्टिक माइनॉरिटीज। सिर्फ ये दो आधार पर आपके माइनॉरिटीज हो सकती हैं, रिलीजियस माइनॉरिटीज या फिर लिंग्विस्टिक माइनॉरिटीज, ठीक है। इकोनॉमिकल कोई बेसिस नहीं है, सिर्फ लैंग्वेज और रिलीजन बेसिस है। और दूसरी चीज, माइनॉरिटीज को डिफाइन नहीं किया गया है, ठीक है। There is no article that defines minorities in our constitution, ठीक है। लिंग्विस्टिक और रिलीजियस बेसिस पर ही माइनॉरिटीज हो सकती हैं। अगर हम रिलीजन की बात करें तो मुस्लिम्स, क्रिश्चियन, सिख, बुद्ध, पारसी और जैन, ये छह की छह नोटिफाइड माइनॉरिटी कम्युनिटी, कम्युनिटीज हैं हमारी इंडिया में। ऑलराइट, चलिए next question. Next question is Junagadh caves are located in. Junagadh गुफाएं कहां स्थित है? ऑप्शन है आपके सामने राजस्थान, गुजरात, एमपी या महाराष्ट्र, ठीक है। जल्दी बताएगा इसका सही जवाब क्या होगा। What would be right answer? EWS minorities में नहीं आते विनय, ठीक है। Economically weaker section is just a basis for giving giving the reservation, ठीक है। तो वो आपका सिर्फ एक बेसिस है रिजर्वेशन के लिए, क्लास जो है वो आपका बना दी गई, but they are not in minorities, ठीक है। यस, बिल्कुल सही बात है। 350 बी में आपका लिंग्विस्टिक ऑप्शन दिया हुआ है। तो जल्दी बताएगा इसका सही जवाब क्या होना चाहिए। What should be the right answer? Max in Madhya Pradesh, क्या माइनॉरिटीज?
माइनॉरिटीज की बात कर रहे हो या किसी और चीज की? आप शायद कंफ्यूज है आपका शेड्यूल्ड ट्राइब्स और जो है माइनॉरिटीज में। शेड्यूल्ड ट्राइब्स अलग है, माइनॉरिटीज अलग है, ठीक है। इसका आंसर क्या होगा? What would be right answer? जल्दी बताएगा इसका सही जवाब क्या होना चाहिए। What should be right answer? बिल्कुल सही बात है। जूनागढ़ केव्स की अगर हम बात करें तो बुद्धिस्ट केव्स है and they are located in Gujarat. Gujarat में आपका लोकेटेड है, बिल्कुल सही बात है। सी नहीं होगा परेश, इसका आंसर होगा बी, ठीक है, गुजरात में। एमपी में अगर हम बात करें तो एमपी में we have the caves, they are slipping from my mind. सबसे ओल्डेस्ट जो हमारी जो सिविलाइजेशन है उसका भी, मतलब जो इंडस वैली सिविलाइजेशन है उससे भी प्री हिस्टोरिक सिविलाइजेशन जो है वो आपका मध्य प्रदेश में उसके जो निशान मिलते हैं भीमबेटका केव्स। भीमबेटका केव्स जो है वो आपका मध्य प्रदेश में है और जूनागढ़ केव्स जो है ये आपका they are located in Gujarat, ठीक है, गुजरात में आपका लोकेटेड है। जूनागढ़ डिस्ट्रिक्ट ही है आपका गुजरात में, वहीं पर आपका लोकेटेड है। चलिए next question is who was recognised as awakener of India? Awakener of India के रूप में किसे मान्यता प्राप्त है या फिर किसे जाना जाता है? और ऑप्शंस है आपके सामने औरबिंदो घोष, स्वामी विवेकानंद, बाल गंगाधर तिलक या नेताजी सुभाष चंद्र बोस। तो आपको बताइएगा, बताना इसका आंसर क्या होगा। What would be the right answer? अपने आंसर्स कमेंट करते रहे और मेरे को बताते रहे सही जवाब क्या होगा। भीमबेटका, यस, भीमबेटका में जो पेंटिंग्स हैं वो आपका अर्लियर टाइम्स की हैं, ठीक है, even before the Indus Valley civilization. Alright, जल्दी बताएगा इसका सही जवाब क्या होगा। What would be the right answer? अपने अपने आंसर्स देते रहे, मेरे को बताते रहे। अवेकनर ऑफ इंडिया के रूप में किसको जाना जाता है या किसको मान्यता प्राप्त है? <clears throat> तो यहां पर हम बात कर रहे हैं आपका, we are talking about awakener of India. नहीं, बी इसका आंसर नहीं होगा, स्वामी विवेकानंद नहीं है, इसका आंसर है आपका बाल गंगाधर तिलक, ठीक है, Bal Gangadhar Tilak is the right answer. और अगर हम बात करें तो ये फादर ऑफ इंडियन अनरेस्ट और साथ ही साथ अवेकनर ऑफ इंडिया के तौर पर जाने जाते हैं बाल गंगाधर तिलक, जिन्होंने कि स्वराज का मांग की थी, ठीक है, स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है, बाल गंगाधर तिलक ने बोला था। और इसी के बाद एक क्रांति आई, या फिर आप कह सकते हैं जो हमारे यहां पर जो लोग हैं वो स्वराज के पीछे जो है पागल हो गए, है ना। तब तक वो सो रहे थे, they were sleeping, they were not demanding कि हाँ भाई हमें इंडिपेंडेंस चाहिए, ठीक है। तो फर्स्ट लीडर जिसने कि आपका स्वराज की डिमांड की वो बाल गंगाधर तिलक हैं और इनको लोकमान्य और मराठा केसरी के नाम से भी जाना जाता है। तो आंसर क्या होगा? Bal Gangadhar Tilak. Alright, next question, Junko Tabei was the first woman to climb Mount Everest, she belongs to which country? Mount Everest में चढ़ने वाली पहली महिला जुंको तबई किस देश से थी? ऑप्शन है चाइना, नेपाल, इंडिया या फिर जापान। आपको बताना इसका सही जवाब क्या होगा। What would be the right answer? Yes, बिल्कुल सही बात है।
तो बताइएगा इसका सही जवाब क्या है, what is the right answer? Junko Tabei कौन से देश से है या थी, कौन से देश से थी पहली बार पहली महिला जो कि आपका माउंट एवरेस्ट चढ़ी, जुनको तबई। और जो मैंने static gk वाले जो सेशन लिया था उसमें भी जब फर्स्ट इन वर्ल्ड हम कर रहे थे तो फर्स्ट इन वर्ल्ड फीमेल्स जो है उसमें हमने इसके बारे में बात भी की थी। यस, बिल्कुल सही बात है आपका, Japan is the right answer. ठीक है, जापान बिल्कुल सही जवाब है, नेपाल नहीं बेटा, Japan is the right answer. Junko Tabei जो है वो आपका जो है जापान से थी और पहली बार 1975 में इन्होंने जो है आपका माउंट एवरेस्ट चढ़ा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Next question is the flag raising ceremony by the Prime Minister of India on Independence Day is held at which of the following places in Delhi? स्वतंत्रता दिवस पर भारत के प्रधानमंत्री द्वारा ध्वजारोहण समारोह दिल्ली में निम्नलिखित में से किस स्थान पर आयोजित किया जाता है? आपके सामने ऑप्शन है Parliament House, Red Fort, Old Fort या फिर राष्ट्रपति भवन। तो बताइएगा इसका सही जवाब क्या होगा, what would be the right answer? और ये तो सभी को पता है, ठीक है, इसका आंसर तो बहुत ईजी है, तो जल्दी से इसका आंसर दीजिएगा, मेरे को बताइएगा इसका सही जवाब क्या होना चाहिए, what should be the right answer. And साथ ही साथ do not forget to like and share the session. अगर आपने अभी सेशन को ज्वाइन किया है लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। ऑलराइट, तो हम बात कर रहे हैं आपका फ्लैग रेजिंग सेरेमनी की। फ्लैग रेजिंग सेरेमनी आपका जो है, जो झंडा फहराया जाता है वो रेड फोर्ट यानी कि लाल किले पर फहराया जाता है। तो यस, आंसर हो जाएगा रेड फोर्ट। ऑलराइट, तो Red Fort would be the right answer. और सबसे पहली बार आपका जो है भारत आजाद हुआ उस दिन जवाहरलाल नेहरू ने यहां पर आपका जो है झंडा फहराया और यहीं पर उनकी जो फेमस स्पीच है, out of all his speech जो फेमस स्पीच है, तो वहां पर अगर हम बात करें तो उस फेमस स्पीच में आपका उसको कहा जाता है ट्रिस्ट विद डेस्टिनी, उसके साथ ही यहां पर आपका जो है जवाहरलाल नेहरू ने यहां पर झंडा फहराया था। बिल्कुल। ऑलराइट, चलिए CDS batch when starting, CDS batch will start, we have already started Abhishek, CDS का फाउंडेशन बैच हमने स्टार्ट कर दिया है। ऑलराइट, हमारे जो ऐप है, ऐप पर we have already started with the CDS batch. चलिए next question is, next question आप देखिएगा, Rukmini Devi Arundale is the exponent of which of the following Indian classical forms? Rukmini Devi Arundale निम्नलिखित में से किस भारतीय शास्त्रीय नृत्य शैली की प्रतिपादक है? आपके सामने ऑप्शन है सत्रिया, उड़ीसी, मणिपुरी या फिर भरतनाट्यम। बहुत फेमस है रुक्मणी देवी अरुंदेल, तो आपको बताना है ये कौन से आपके जो है डांस फॉर्म के साथ है। तो बताइएगा इसका आंसर क्या होगा, what would be the right answer. अपने आंसर्स देते रहे, मेरे को बताते रहे। Do not forget to like and share the session, like and share भी करते रहिएगा।
ऑलराइट, तो यहां पर हम बात कर रहे हैं आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की जो कि आपके static gk से रिलेटेड है, और ये क्वेश्चंस वो हैं जो कि जिनमें से बहुत सारे क्वेश्चन आपको अपने एग्जाम्स में भी देखने को मिलेंगे जब आप अपने AFCAT के एग्जाम्स के लिए जाएंगे। ऑलराइट, तो यहां पर अपने आंसर्स देते रहें, मेरे को बताते रहें। और रुक्मणी देवी अरुंदेल की अगर हम बात करें तो ये आपका भरतनाट्यम से आपका जुड़ी हुई है, ठीक है। She is you know Bharatanatyam जो है डांसर है। साथ ही साथ अगर हम बात करें आपका मेंबर ऑफ राज्यसभा में पहली भारतीय महिला, ठीक है, first women in India history जो कि नॉमिनेट हुई, मनोनीत हुई, वो आपका जो है वो रुक्मणी देवी अरुंदेल है। इसलिए मैंने कहा बहुत बहुत फेमस है, बहुत फेमस आपका डांसर है। ऑलराइट, चलिए next question, which temple is the first all granite temple in the world? कौन सा मंदिर, कौन सा मंदिर दुनिया का संपूर्ण ग्रेनाइट मंदिर है? ऑप्शन है आपके सामने Meenakshi temple, Brihadeeswara temple, Tirupati Balaji temple, Kandariya Mahadev temple. आपको बताना है इसका सही जवाब क्या होगा। What would be the right answer? जल्दी से अपने आंसर दीजिएगा। कौन सा टेंपल ऑल ग्रेनाइट टेंपल है वर्ल्ड का, कि सिर्फ ग्रेनाइट ही पत्थर वहां पर यूज हुआ है? तो आंसर दीजिएगा इसका, जल्दी से अपने आंसर देते रहे। And do not forget to like and share the session. Like और शेयर भी करते रहे। लाइक आने का सिलसिला थम सा गया है, है ना, तो सिलसिले को फिर दोबारा से शुरू कीजिएगा और लाइक एंड शेयर करते रहिएगा। हमारा भी मनोबल बढ़ाते रहिए, साथ साथ हम आपका बढ़ा रहे हैं, आपको जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देकर ऐसे ही आप हमारा भी मनोबल बनाइए, बढ़ाइए। जितने भी हमारे मैराथन्स होते हैं उनको अटेंड कीजिए, लाइक एंड शेयर कीजिए एंड साथ ही साथ अपनी तैयारी को और एक नए पायदान पर लेके जाइए। ठीक है, हम बात कर रहे हैं यहां पर बृहदेश्वर टेंपल की। ठीक है, अगर हम बात करें इसका सही जवाब क्या होगा, बृहदेश्वर टेंपल आपका बिल्कुल सही जवाब है। तमिलनाडु में लोकेटेड है, तंजावुर में, और ये फर्स्ट ऑल ग्रेनाइट टेंपल है वर्ल्ड का। साथ ही साथ अगर हम बात करें तो ये आपका राजा राजा राज चोल फर्स्ट, जो कि चोल डायनेस्टी के थे और उन्हीं के मतलब इसके पैटर्न रहे। ठीक है, इसी के साथ साथ अगर हम बात करें ये यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में भी आपका शामिल है और साथ ही साथ ग्रेनाइट का सबसे टॉलेस्ट टेंपल टावर भी आपका यहां पर है। ऑलराइट, चलिए next question is, which form of music is the legendary Lalon Fakir associated with? प्रसिद्ध लालोन फकीर संगीत के किस विद्या से संबंधित है? और आपके सामने है ऑप्शन ठुमरी, कवाली, सूफी या फिर बाउल। तो मेरे को बताइएगा इसका सही जवाब क्या होना चाहिए, what should be right answer. और जल्दी से अपने आंसर देते रहे, मेरे को बताते रहे सही जवाब क्या होना चाहिए। लालो फकीर कौन से म्यूजिक से आपका, कौन से फॉर्म ऑफ म्यूजिक से आपके जो है रिलेटेड है? और ऑप्शन है ठुमरी, कवाली, सूफी या फिर बाउल। तो बताते रहिएगा यहां पर, मेरे को अपने आंसर्स देते रहिएगा और देखते हैं इसका सही जवाब क्या होना चाहिए। What should be right answer, अपने आंसर देते रहें। और इसके बारे में अगर हम बात करें <clears throat> तो सही जवाब क्या होगा?
देखते हैं कौन सही जवाब दे रहा है। जैसे ही मेरे पास सही जवाब आएगा उसका नाम जरूर लूंगा मैं इस बार, क्योंकि ये थोड़ा सा डिफिकल्ट क्वेश्चन है। आपने शायद नाम नहीं सुना होगा लालो फकीर का। हेलो सोनिया, ऑलराइट, तो जल्दी से यहां पर बताइएगा इसका सही जवाब क्या होगा। What would be the right answer? अपने आंसर देते रहे। लालो फकीर की हम बात करें, लालो फकीर जो है ये आपके बाउल से, ठीक है, अभी तक मेरे पास सही जवाब नहीं आया तो मैं आपको बता दूं इसका सही जवाब होगा बाउल, ठीक है, बाउल से आपका रिलेटेड है। और अगर हम बात करें तो बंगाली है, ठीक है, और साथ ही साथ अगर हम बात करें फिलोसोफर भी है और पोएट भी है और साथ ही साथ सोशल रिफॉर्मर भी है, मतलब थे। और साथ ही साथ अगर हम बात करते हैं तो आपका बंगाली कल्चर के आइकन माने जाते हैं और बहुत सारे फिलोसोफर, पोएट्स और सोशल थिंकर्स को, जिनमें कि आपके रविंद्रनाथ टैगोर भी हैं और साथ ही साथ काजी नजरुल इस्लाम है, एलन गिन्सबर्ग है, उन सबको इंस्पायर किया था लालो फकीर ने। ऑलराइट, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Next question is, yes, All India Chess Federation is located at which city? Akhil Bharatiya शतरंज संघ किस शहर में स्थित है? ऑप्शन है आपके सामने दिल्ली, मुंबई, चेन्नई या फिर कोलकाता। ऑलराइट, तो बताइएगा इसका सही जवाब क्या है। What is the right answer? और आंसर देखने के बाद या मेरे आंसर के बताने के बाद जो है आंसर देना वो मैं उसको एक्सेप्ट नहीं करूंगा, ठीक है सिद्धि। ऑलराइट, तो जल्दी बताइएगा इसका सही जवाब क्या है। What is the right answer? All India Chess Federation कहां पर, कौन से शहर में आपका लोकेटेड है, बताइएगा। दिल्ली, मुंबई, चेन्नई या कोलकाता? बिल्कुल अभी ही हुआ था, बिल्कुल सही बात है। यहां पर इसका आंसर होगा आपका Chennai. Chennai is the right answer, ठीक है। ऑल इंडिया चेस फेडरेशन जो है ये आपका चेन्नई में लोकेटेड है। 1951 से को जो है इसको फाउंड किया गया था। और साथ ही साथ अगर हम बात करें तो यहां पर बहुत सारे आपके जैसे विश्वनाथन आनंद है, निहाल सरीन है या विदित एस गुजराती है, ये सभी आपका इस फेडरेशन से जुड़े हुए हैं। ऑलराइट, चलिए next question is, Imperfect is an autobiography of. Imperfect किसकी आत्मकथा है? आपके सामने ऑप्शन है संजय मांजरेकर, रवि शास्त्री, मिल्खा सिंह या फिर राहुल द्रविड़। तो बताइएगा इसका सही जवाब क्या होगा। What would be the right answer? Imperfect किसकी ऑटोबायोग्राफी है? यस, तो बताइएगा इसका सही जवाब क्या होना चाहिए। What should be right answer? अपने आंसर देते रहे, मेरे को बताते रहे सही जवाब क्या है। What will be the right answer? Alright, Imperfect किसकी ऑटोबायोग्राफी है? तो यस, तो बताइएगा इसका सही जवाब क्या है। What is the right answer? अपने आंसर देते रहे, मेरे को बताते रहे। और इसका आंसर जो है दैट इज ए. यस, अगर हम बात करें आपका संजय मा, मांजरेकर, ठीक है, संजय मांजरेकर जो कि आपके बैट्समैन भी रहे और उसके बाद फिर आपके जो है कमेंटेटर बन चुके हैं आप, तो बिल्कुल उनकी जो है बायोग्राफी है, ऑटोबायोग्राफी है और इंडियन क्रिकेट कमेंटेटर हैं, साथ ही साथ पहले ये क्रिकेटर भी रह चुके हैं।
ऑलराइट, चलिए next question is, next question आप देखिएगा, which of the following folk dances is primarily performed in the state of Bihar? निम्न में से कौन सा लोक नृत्य मुख्य रूप से भारतीय राज्य बिहार में किया जाता है? कलबेलिया, विदेशिया, कुम्माती या फिर आपका घूमर। बताइएगा इसका सही जवाब क्या होगा। What would be right answer? अपने आंसर देते रहे और मेरे को बताते रहे सही जवाब क्या होगा। बिहार का जो है फोक डांस यहां पर पूछ रहे हैं, कौन सा फोक डांस है जो कि यहां पर आपका किया जाता है? तो जल्दी बताइएगा इसका सही जवाब क्या होना चाहिए। What should be right answer? अपने आंसर देते रहे, साथ ही साथ लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। Do like and share the session as well, like और शेयर करते रहें। तो फोक डांसेस की हम बात कर रहे हैं, इंडियन स्टेट ऑफ बिहार की बात कर रहे हैं, तो बिल्कुल अगर हम बात करें इसका सही जवाब होगा आपका विदेशिया। ठीक है, Bidesiya is the right answer. और ये आपका जो है बिहार में आ, किया जाता है, लोकल डांस है, फोक डांस है। साथ ही साथ अगर हम बात करें तो यहां पर बहुत यूनिक थीम्स यूज की जाती है, जिसमें आपका सोशल इश्यूज की बात होती है, कॉन्ट्राडिक्टरी टॉपिक्स आपके जो है वो होते हैं, साथ ही साथ जो कॉन्फ्लिक्ट है ट्रेडिशनल और मॉडर्न लाइफ फॉर्म का, उसकी जो है उसके ऊपर आपका थीम होती है। तो विदेशिया जो है ये आपका that is there in the state of Bihar. ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन is, हाँ बिल्कुल कलबेलिया, कलबेली जो है वो आपका घूमर जो है ये आपके राजस्थानी है, बिल्कुल सही बात है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Next question is, in which of the following Indian states is Lokrang festival observed? किस भारतीय राज्य में लोकरंग उत्सव मनाया जाता है? ऑप्शंस है आपके सामने, we have the options Gujarat, Rajasthan, Madhya Pradesh और झारखंड। तो बताइएगा इसका सही जवाब क्या होना चाहिए। What should be right answer? अपने आंसर देते रहे और मेरे को बताते रहे। ऑलराइट, जल्दी से आंसर दीजिएगा, कौन से राज्य में आपका लोकरंग उत्सव मनाया जाता है? लोकरंग, तो जल्दी से इसका आंसर दीजिएगा, जल्दी से इसका आंसर दीजिएगा। What would be the right answer? किस हिसाब से हेल्पफुल है ये? इस हिसाब से हेल्पफुल है कि ये क्वेश्चंस वो हैं जो मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चंस है, बार बार रिपीट होते हैं, एंड साथ ही साथ मोस्ट रिपीटेड के साथ साथ we also have the previous year questions तो हैं ही जो मोस्ट रिपीटेड है, और उसके साथ साथ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी है जो कि आपके एग्जाम में आने के बहुत ज्यादा चांसेस हैं। ठीक है, तो इसलिए these are helpful. Please discuss the other options and their significance as well. Alright SP Mishra, ठीक है, बताइएगा इसका सही जवाब क्या होगा। What would be right answer? Lokrang आपका कहां मनाया जाता है? Yes, C is the right answer. Madhya Pradesh में आपका लोकरंग उत्सव जो है वो आपका मनाया जाता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Next question is, Ugadi is celebrated in which of the following state? Ugadi निम्न में से किस राज्य में मनाया जाता है? आंध्र प्रदेश, केरला, हिमाचल प्रदेश और मध्य प्रदेश। तो बताइएगा इसका सही जवाब क्या होगा? What would be the right answer? Ugadi जो है वो आपका कौन से राज्य में, कौन से स्टेट में सेलिब्रेट किया जाता है? तो देखते हैं इसका सही जवाब क्या होगा। What would be right answer? अपने आंसर देते रहें और मेरे को बताते रहे सही जवाब क्या होना चाहिए। And do not forget to like and share the session as well. Like और शेयर भी करते रहे साथ साथ। अगर आपने अभी तक लाइक और शेयर नहीं किया है तो लाइक कीजिएगा और साथ ही साथ शेयर भी कीजिएगा। और बिल्कुल स्पैम मत करो भाई, बिल्कुल सही बात है, है ना, एक बार में ही आंसर दे दिया कीजिए। तो राइट आंसर क्या होगा इसका? The right answer would be yes, A is the right answer, Andhra Pradesh. ठीक है, अगर हम बात करें उगादी जो है ये आपका जो है सेलिब्रेट किया जाता है new year day, it is a new year day जो कि आपका जो है सेलिब्रेट होता है आंध्र प्रदेश में, तेलंगाना में और कर्नाटका में। ऑलराइट, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Next question is which of the following was the first country to host modern Olympics? आधुनिक ओलंपिक की मेजबानी करने वाला पहला देश कौन सा था? ऑप्शन है अर्जेंटीना, जापान, इजिप्ट या फिर ग्रीस। तो बताइएगा इसका सही जवाब क्या है? What is the right answer? पहला जो आपका स्टेट था जिसने कि मॉडर्न ओलंपिक्स को होस्ट किया था। यस, नवरोज जो है वो पारसी न्यू ईयर होता है, बिल्कुल सही बात है विनय। तो बताइएगा इसका सही जवाब क्या है? What is the right answer? Channel, Telegram channel बता दो बेटा। Telegram channel is defence exam prep, ठीक है, defence exam prep, that is our Telegram channel, defence exam prep. तो जल्दी से अपने आंसर देते रहिए, मेरे को बताते रहे सही जवाब क्या होना चाहिए। साथ ही साथ do not forget to like and share the session, like और शेयर भी करते रहिएगा साथ साथ। ऑलराइट, तो लगातार पांच बजे से लेकर आठ बजे तक हम आपके सामने रहने वाले हैं और बहुत सारे क्वेश्चंस यहां पर डिस्कस करेंगे आपके static gk से रिलेटेड। तो do not forget to like and share the session, like और शेयर करते रहिएगा। एंड इसका आंसर हो जाएगा Greece. Alright, the right answer will be Greece. Greece इसका बिल्कुल सही जवाब है। पहला जो मॉडर्न ओलंपिक है वो एथेंस ग्रीस में 6 अप्रैल 1896 को खेला गया। ऑलराइट, चलिए बिल्कुल next, the winter youth Olympic games 2024 will be held in. शीतकालीन युवा ओलंपिक खेल 2024 डैश में आयोजित किए जाएंगे। ऑप्शन है सिंगापुर, लुआसेन या फिर दाकर या फिर गंगवॉन। आपको बताना है इसका सही जवाब क्या है। Siddhi, yes you will get the PDF, don't worry. लेकिन पीडीएफ जो है कन्वर्ट होने में टाइम लगेगा और एग्जाम बहुत पास है, तो मेरे साथ बने रहे और यहीं पर ये क्वेश्चंस अटेम्प्ट करते रहे। ऑलराइट, तो जल्दी से आप इसका आंसर बताइएगा, इसका सही जवाब क्या है? What is the right answer? Winter youth Olympic games जो है वो आपका कहां पर बेसिकली uh, कहां पर खेले जाएंगे? ऑलराइट, तो जल्दी से अपने आंसर देते रहिएगा, मेरे को बताते रहिएगा सही जवाब क्या है। What is the right answer? And यहां पर हम बात कर रहे हैं आपका जल्दी बताएगा इसका सही जवाब क्या है। What is the right answer? Singapore, Lausanne या फिर डाकर या Gangwon? I am good Anand, thank you. जल्दी बताएगा सही जवाब क्या होना चाहिए। अपने आंसर्स कमेंट करते रहे एंड इसका आंसर होगा गंगवॉन। बिल्कुल सही बात है, गंगवॉन में आपका जो है विंटर ओलंपिक्स जो है ये खेले जाएंगे और ये आपका कहां पर है? कोरिया में है। It is there in Korea. तो अगर हम यहां पर बात करें, फोर्थ एडिशन है जो 2024 में आपका होगा, कहां पर? प्योंगचांग और साथ ही साथ गंगरोंग में आपका प्योंग, प्योंगयांग एंड गंगवॉन में, गंगवॉन में आपका in Korea, Republic of Korea. ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखिएगा। I am good, thank you Anand. With which of the following sports is the term China man associated? China man शब्द किस खेल से संबंधित है? और आपके सामने ऑप्शन है क्रिकेट, पोलो, टेबल टेनिस और स्विमिंग। जल्दी बताएगा चाइना मैन किससे रिलेटेड है? चाइना मैन जो शब्द है ये किस खेल से संबंधित है? और देखते हैं इसका सही जवाब आपका क्या होना चाहिए। What should be right answer? अपने आंसर देते रहे, कमेंट करते रहे और मेरे को बताते रहे सही जवाब क्या होगा। चाइना मैन किस खेल से संबंधित है? और यहां पर अगर हम बात कर रहे हैं तो yes, the right answer would be cricket. बिल्कुल सही बात है आपका, क्रिकेट यहां पर बिल्कुल सही जवाब होगा। चाइना मैन जो है ये एसोसिएटेड है आपका क्रिकेट स्पोर्ट्स से और ये आपका it is basically spin bowling. ठीक है, left arm wrist spin bowling है। और अगर हम बात करें इंडिया में तो प्रीति डिमरी जो है वो फर्स्ट चाइना मैन बॉलर है इंडियन क्रिकेट में और सेकंड जो है वो है कुलदीप यादव। ऑलराइट, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं। Next question is Marble Palace is situated in which city? Marble Palace किस शहर में स्थित है? और आपके सामने ऑप्शन है आपका मुंबई, कोलकाता, बैंगलोर और जयपुर। यस, बिल्कुल सही बात है। ठीक है, बताइएगा इसका सही जवाब क्या है। मार्बल पैलेस कौन से शहर में आपका सिचुएटेड है? मार्बल पैलेस की हम बात करें यहां पर, मार्बल पैलेस जो है नाइनटीन सेंचुरी में कंस्ट्रक्ट किया गया था 1835 में और ये बनाया था आ, राजा राजेंद्र मलिक ने। ठीक है, और बंगाली मर्चेंट थे तो इसलिए इसका नाम होगा जयपुर नहीं, यहां पर इसका आंसर हो जाएगा आपका कोलकाता। ठीक है, जय he was a Bengali merchant Raja Rajendra Mullick, और उन्होंने जो है आपका मार्बल पैलेस को कंस्ट्रक्ट किया था। Marble Palace was constructed in Kolkata 1835 में इसका कंस्ट्रक्शन जो है वो आपका हुआ था 1835 में। Next question, Cant, raider and raid terms are associated with which game? Cant, raider और रेड शब्द किस खेल से संबंधित है? खो खो, पोकर, कबड्डी या फिर आपका हॉकी? बताइएगा इसका सही जवाब क्या है। What is the right answer? अपने आंसर दीजिएगा, मेरे को बताइएगा ये कौन से खेल से संबंधित है, कैंट, रेडर और रेड। तो बताइएगा इसका सही जवाब क्या है। What is the right answer?
What is the right answer? अपने आंसर देते रहें और मेरे को बताते रहें सही जवाब क्या होना चाहिए। इसका जो राइट आंसर होगा that is kabaddi. बिल्कुल सही बात है, कबड्डी जो है ये बिल्कुल सही जवाब है। कैंट क्या है? जो बार बार शब्द बोला जाता है, है ना, बार बार अगर आपका जो शब्द बोला जाता है कबड्डी में तो वो आपका कैंट कहलाता है। ऐसी अगर हम बात करें रेडर की, तो रेडर कौन है? जो आपका अपोनेंट खिलाड़ी जो है उनके उसमें एंटर होता है, वो आपका जो है रेडर कहलाता है। एंटी रेडर वो है कि जितने भी जिनके कोर्ट में आपका रेड हो रही है तो वो उस रेड को बचाते हैं, तो वो आपके एंटी रेडर्स होते हैं। और रेड होता है कि जब खिलाड़ी अंदर जाता है और किसी को पकड़ने की कोशिश करता है, उसको हम जो है रेड कहते हैं, ठीक है। और स्ट्रगल भी आपका जो है कबड्डी से ही रिलेटेड है। चलिए next question, Victoria Jubilee Museum is located in which state? Victoria Jubilee संग्रहालय किस राज्य में स्थित है? और आपके सामने ऑप्शन है गुजरात, महाराष्ट्र, कर्नाटका और आंध्र प्रदेश। तो अपने आंसर दीजिएगा, मेरे को बताइएगा इसका सही जवाब क्या होना चाहिए। What should be the right answer? Victoria Museum की हम बात कर रहे हैं, कहां पर लोकेटेड है, कौन से राज्य में, कौन से स्टेट में? ऑलराइट, जल्दी से अपने आंसर देते रहें और मेरे को बताते रहें सही जवाब क्या होना चाहिए। रमन सिंह तनवर, जय हिंद। जल्दी से आंसर दीजिएगा और मेरे को बताइएगा इसका सही जवाब क्या है। What is the right answer? And यहां पर हम बात करें आपका विक्टोरिया जुबली म्यूजियम की, तो ये आपका कहां पर लोकेटेड है? यस, अगर हम बात करें इसका तो right answer would be Andhra Pradesh, ठीक है। D is the right answer, ये आपका आंध्र प्रदेश में लोकेटेड है। It is there in Andhra Pradesh, ठीक है, आंध्र प्रदेश में आपका लोकेटेड है और विजयवाड़ा में बेसिकली, ठीक है। तो अगर हम बात करें ये आपका लोकेटेड है बांदर रोड, विजयवाड़ा, आंध्र प्रदेश में, और 1887 में इसको कंस्ट्रक्ट किया गया था। साथ ही साथ अगर हम बात करें तो एशलर मैसनरी, जो इसके जो कारीगरी है वो एशलर कारीगरी है और इंडो यूरोपियन आर्किटेक्चरल स्टाइल में इसको जो है कंस्ट्रक्ट किया गया है। Victoria Jubilee Museum in Andhra Pradesh. Alright, चलिए नेक्स्ट। हाँ, कोलकाता वाला नहीं, कोलकाता वाला विक्टोरिया पैलेस है, ठीक है। Which of the following pairs of musicians and their instruments are incorrect? आपको इनकरेक्ट बताना है, यानी कि इसमें से आपका इनकरेक्ट मैच कौन से है। संगीतकारों और उनके वाद्य यंत्रों की निम्नलिखित जोड़ी में से कौन सी जोड़ी गलत है? ऑप्शन है आपके सामने पंडित राम नारायण सारंगी, उस्ताद विलायत खान सितार, बिस्मिल्लाह खान शहनाई और के वैद्यनाथन सितार। आपको बताना है इसका सही जवाब क्या होगा। What would be the right answer? अपने आंसर देते रहें और मेरे को बताते रहें इसका सही जवाब क्या होना चाहिए। <clears throat> जल्दी बताएगा इसका सही जवाब क्या है? What is the right answer? Incorrect pair आपको बताना है। तीन करेक्ट है और एक इनकरेक्ट है। एंड साथ ही साथ do not forget to like and share the session. Like और शेयर करते रहें। और एक घंटा लगभग हमारा कंप्लीट हो चुका है, एक से ज्यादा सवा घंटा कंप्लीट हो चुका है और रिमेनिंग अभी हमारे पास लगभग दो घंटे हैं और बहुत सारे सवाल हैं जो आज हम डिस्कस करने वाले हैं इसी तरीके से। और यहां पर बिल्कुल सही जवाब क्या होगा आपका? D will be the right answer. ठीक है, बाकी सब सही है लेकिन के वैद्यनाथन यहां पर सितार नहीं वायलिन होना चाहिए था। ठीक है, अगर हम बात करें तो वायलिन होना चाहिए था क्योंकि जो वैद्यनाथन है ये आपके वायलिन प्लेयर है। ठीक है, तो अल्टीमेटली यहां पर आंसर क्या हो जाएगा? The right answer would be D. और के वैद्यनाथन की बात करें तो वायलिनिस्ट है, म्यूजिक कंपोजर है। राम नारायण जो है वो आपका सारंगी प्लेयर है, उस्ताद विलायत खान वो सितार प्लेयर है और उस्ताद बिस्मिल्लाह खान शहनाई बजाते हैं। तो यहां पर आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल सही जवाब है बेटा, इनकरेक्ट पूछा था रमन, इनकरेक्ट क्वेश्चन को पढ़ो एक बार। ठीक है, चलिए next question. Attukal Pongala fest is popularly known as. Attukal Pongala उत्सव किस नाम से जाना जाता है? South Diwali, women's Sabarimala, women's Jallikattu या साउथ दशहरा। दक्षिण की दिवाली, महिलाओं का सबरीमाला, महिलाओं का जल्लीकट्टू या फिर दक्षिण का दशहरा। बताइएगा इसका सही जवाब क्या है? What is the right answer? अपने आंसर दीजिएगा, मेरे को बताते रहें कि अट्टुकल पोंगल फेस्ट को या पोंगला फेस्ट को, उत्सव को किस नाम से जाना जाता है। जल्दी बताइएगा इसका सही जवाब क्या है? What is the right answer? Attukal Pongala fest, बताइएगा सही जवाब क्या है? What is the right answer? Yes, अगर हम बात करें बिल्कुल केरला में होता है। ठीक है, बेसिकली अट्टुकल टेम्पल है और अट्टुकल टेम्पल जो है वो आपका वहीं पर पोंगला उत्सव होता है और विमेन्स सबरीमाला इसको आपका कहा जाता है, यानी कि महिलाओं का सबरीमाला। ठीक है, तो अट्टुकल टेम्पल है आपका लोकेटेड है और विमेन्स सबरीमाला जो है ये आपका that is there Attukal Pongala fest या विमेन्स सबरीमाला। ठीक है, चलिए नेक्स्ट। यस बिल्कुल, Turi, Bungal and Pava are folk musical instruments of which of the following state? Turi, Bangla और पावा किस राज्य के लोक संगीत वाद्य यंत्र है? ऑप्शन है आपके सामने वेस्ट बंगाल, कर्नाटका, उड़ीसा या फिर गुजरात। तो आपको बताना इसका सही जवाब क्या होगा। What would be right answer? What would be right answer? जल्दी से अपने आंसर दीजिएगा, मेरे को बताइएगा सही जवाब क्या है। What is the right answer? Turi, Bangla और पावा ये किस राज्य के लोक संगीत वाद्य यंत्र यानी कि म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स है, फोक म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स है। तो अपने आंसर्स देते रहे, मेरे को बताते रहे कि what would be right answer and do not forget to like and share the session. Like और शेयर भी करते रहिएगा। तो हम यहां पर बात कर रहे हैं आपका तुरी, बुंगल और साथ ही साथ बंगला और साथ ही साथ पावा की। तो ये आपके कहां लोकेटेड है या किस राज्य के आपके जो है फोक म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स हैं? तो यहां पर अगर हम बात करें, काफी सारे आंसर्स आ रहे हैं मेरे पास, तो मैं यहां पर आपको बता दूं इसका आंसर सी नहीं होगा। ठीक है, इसका आंसर सी नहीं होगा, गुजरात इसका आंसर होगा। बिल्कुल सही बात है, इसका आंसर होगा आपका डी गुजरात। ठीक है, तुरी, बुंगल और आपका पावा ये आपके गुजरात के फोक म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट्स हैं। ठीक है, और इसी के साथ साथ अगर हम बात करें डांस फॉर्म्स की, तो गरबा है, दांडिया रास है, पढ़ार है, डांगी और टिप्पणी, ये आपके डांस फॉर्म्स हैं जो कि आपके गुजरात में है। इसी के साथ साथ अगर हम बात करें भजन और हवेली संगीत भी आपका गुजरात में होता है, और नवरात्रि बहुत फेमस फेस्टिवल है आपका गुजरात का। In which year the Pushkar festival has been celebrated after 12 years? In which state, sorry, in not state, in which state the Pushkar festival has been celebrated after 12 years? किस राज्य में 12 साल बाद पुष्कर उत्सव मनाया गया? और आपके सामने ऑप्शन है बिहार, राजस्थान, उत्तराखंड और जम्मू कश्मीर। तो बताइएगा इसका सही जवाब क्या होगा? What would be right answer? Pushkar जो है वो किस राज्य में 12 साल बाद आपका जो है सेलिब्रेट किया गया? बिहार, राजस्थान, उत्तराखंड और जम्मू कश्मीर। बताइएगा इसका सही जवाब क्या होना चाहिए? What should be right answer? अपने आंसर्स देते रहें और मेरे को बताते रहें सही जवाब क्या होना चाहिए। साथ ही साथ share the session with your friends as well, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए सेशन को, और साथ ही साथ जिन्होंने अभी तक लाइक नहीं किया है, do like the session as well. हाँ, राजस्थान में होता है, बिल्कुल सही बात है। पुष्कर जो है एक्चुअली में वो पूरे हमारी जो कंट्री है पूरे कंट्री में होता है। ठीक है, पुष्कर फेस्टिवल की अगर मैं बात करूं हमारे पूरे कंट्री में होता है। और ये आपका आ, अगर हम बात करें जहां पर भी आपका संगम होती है वहां पर आपका पुष्कर मेला आपका लगता है। और अगर हम देखें तो 12 साल बाद नहीं, हाँ, तो अगर हम यहां पर बात कर रहे हैं आपके हर एक राज्य में आपका पुष्कर फेस्टिवल होता है। कंफ्लुएंस यानी कि जहां पर आपका नदियां मिलती है वहां पर आपका जो है पुष्कर फेस्टिवल आपका जो है सेलिब्रेट किया जाता है। और 12 साल बाद जम्मू कश्मीर में आपका सेलिब्रेट किया गया। ऑलराइट, तो अगर हम बात करें तो कश्मीर में लास्ट सेलिब्रेशन इसका हुआ था 2009 में, ठीक है, और 12 साल बाद इसको जो है फिर सेलिब्रेट किया गया, कहां पर? झेलम और सिंध नदी आपका जहां पर मिलती है। ठीक है, ऑलराइट सैम जे, ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Next question is India joined Wassenaar agreement in which year? Bharat ने किस वर्ष में वासेनार अरेंजमेंट में शामिल हुआ? ऑप्शन है आपके 2016, 17, 18 या फिर 19। तो आपको बताना है इसका सही जवाब क्या होगा। What would be right answer? अपने आंसर देते रहे, मेरे को बताते रहे सही जवाब क्या होना चाहिए। तो बताइएगा इसका सही जवाब क्या है, what is the right answer? अपने आंसर दीजिएगा। लाइक कुंभ मेला, बिल्कुल पुष्कर जो है वो आपका लाइक कुंभ मेला होता है, बिल्कुल सही बात है, लेकिन हर साल ये होता है, हर हर एक स्टेट में आपका कंडक्ट होता है।
ऑलराइट, वासेनार अरेंजमेंट की हम बात कर रहे हैं तो इसमें भारत किस वर्ष में शामिल शामिल हुआ था? 2016, 17, 18 या फिर 19। वासे वासेनार एग्रीमेंट की अगर हम बात करें तो जितने भी आपके मिलिट्री इक्विपमेंट्स हैं या फिर आप अगर बात करते हैं आपका तो जो आर्म्स एक्सपोर्ट है उसके लिए आपका एक ग्रुप है और भारत इसमें शामिल हुआ था 2016 में नहीं 2017 में। ठीक है, 2017 में हमारा देश जो है वो उसने वासेनार अरेंजमेंट को ज्वाइन किया था 8 दिसंबर 2017 को। और ये वो कंट्रीज हैं जो कि आर्म एक्सपोर्ट कंट्रोल्स को आपका रखती हैं, जैसे कि आपका एमटीसीआर है या फिर एनएसजी है, न्यूक्लियर सप्लायर ग्रुप। ऑलराइट, चलिए next question. Abdul Karim Khan was the exponent of which school of Hindustani music? Abdul Karim Khan Hindustani संगीत के किस स्कूल के प्रतिपादक थे? और आपके सामने है ग्वालियर घराना या किराना घराना, दिल्ली घराना या फिर आपका जो है जयपुर घराना। बताइएगा इसका सही जवाब क्या है? What is the right answer? अपने आंसर्स देते रहें, अपने आंसर देते रहें, मेरे को बताइएगा। उस्ताद अब्दुल करीम खान की हम बात कर रहे हैं, ये कौन से आपके जो है हिंदुस्तानी म्यूजिक से जुड़े हुए थे? बताइएगा what is the right answer. अपने आंसर देते रहें, जल्दी जल्दी अपने आंसर दीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, do give the answers and साथ ही साथ do not forget to like and share the session. Like और शेयर भी करते रहें और साथ ही साथ यहां पर अपने आंसर्स देते रहें। इसका सही जवाब क्या होना चाहिए? What should be the right answer? Ustad Abdul Karim Khan की हम बात कर रहे हैं, तो इसका जो राइट आंसर होगा that would be B. बिल्कुल किराना घराना की हम बात कर रहे हैं, किराना घराना के एक्सपोनेंट थे, किराना घराना जो है उसके प्रतिपादक थे उस्ताद अब्दुल करीम खान हिंदुस्तानी। ठीक है, और साथ ही साथ अगर हम बात करें तो इनके जो कजन है अब्दुल वाहिद खान, वो भी आपके किराना घराना से ही संबंधित है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Next question is who among the following won first Nobel Peace Prize in India? इनमें से किसे भारत को, भारतीय को आपका पहला नोबेल शांति पुरस्कार प्राप्त किया भारत भारतीय ने? और आपके सामने ऑप्शन है सीवी रमन, मदर टेरेसा, हरबिंद कौर खुराना और रविंद्रनाथ टैगोर। तो ये तो इजी क्वेश्चन है, जल्दी से बताएगा इसका सही जवाब क्या होगा। What would be right answer? जल्दी से अपने आंसर देते रहे और मेरे को बताते रहे सही जवाब क्या होना चाहिए। What should be the right answer? CV Raman, Mother Teresa, Harbhajan Khorana और रविंद्रनाथ टैगोर। तो हम पीस प्राइज की, शांति पुरस्कार की बात कर रहे हैं। <clears throat> पीस प्राइज, शांति पुरस्कार की बात कर रहे हैं बेटा। क्वेश्चन को पहले ध्यान से पढ़ो, क्वेश्चन को पहले ध्यान से पढ़ो, उसके बाद फिर देन आंसर करो, है ना। पीस प्राइज की हम बात कर रहे हैं, यानी कि शांति पुरस्कार की हम बात कर रहे हैं। ठीक है, तो अगर हम बात करें यहां पर रविंद्रनाथ टैगोर को शांति पुरस्कार दिया गया था, जल्दी बताएगा इसका सही जवाब क्या है? What is the right answer? We are talking about the peace पुरस्कार, यानी कि आपका जो है शांति पुरस्कार की बात कर रहे हैं। तो मदर टेरेसा बेटा, मदर टेरेसा को आपको सबसे पहला नोबेल पीस प्राइज दिया गया था भारतीय महिला को, मतलब भारतीय महिला को या भारतीय को जो आपका इंडियन है उसमें से आपका when we talk about the Indians, तो पहला जो नोबेल पीस प्राइज है वो आपका मदर टेरेसा को दिया गया था। ठीक है, चलिए next question is in which state is the Maihar court where Baba Alauddin Khan was a musician? आपको बताना है मेहर दरबार किस राज्य में जहां पर बाबा अलाउद्दीन खान संगीतकार थे। ऑप्शन है छत्तीसगढ़, त्रिपुरा, उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश। तो बताइए इसका सही जवाब क्या होना चाहिए? What should be right answer? And बिल्कुल सही बात है विनय, बट then अपनी जिंदगी के बहुत सारे साल उन्होंने जो है इंडिया में ही गुजारे। <clears throat> ऑलराइट, तो बताइएगा मेहार कोर्ट या मेहर दरबार ये आपका कहां पर लोकेटेड है? बाबा अलाउद्दीन खान यहां पर म्यूजिशियन थे और मेहर कोर्ट में थे। इसी के साथ साथ अगर हम बात करें तो 1918 में इन्होंने मेहर या मेहार बैंड भी आपका बनाया था। तो आपको बताना है इसका सही जवाब क्या है? Yes, right answer is D. ठीक है, अगर हम बात करें मध्य प्रदेश की हम बात कर रहे हैं तो जैसे मैंने आपको बताया जो बाबा अलाउद्दीन खान है ये मेहर कोर्ट में थे और मेहर बैंड इन्होंने बनाया आपका 1918 में। ऑलराइट, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Next question is Kagyed dance, a customary dance festival that is celebrated annually in Sikkim, falls in which month? Kagyed नृत्य सिक्किम में प्रतिवर्ष मनाया जाने वाला एक पारंपरिक नृत्य उत्सव है, किस महीने में आता है? ऑप्शन है अगस्त, मई, अक्टूबर या फिर दिसंबर। तो बताइएगा इसका सही जवाब क्या होगा? What would be the right answer? अपने आंसर देते रहें और मेरे को बताते रहें सही जवाब क्या होना चाहिए। And do not forget to like and share the session as well. Like और शेयर भी करते रहिएगा, लाइक और शेयर भी कीजिएगा। और कागेद नृत्य की हम बात कर रहे हैं तो कब ये आपका कौन से मंथ में ये डांस फेस्टिवल आयोजित किया जाता है सिक्किम में, कागेद डांस? ऑलराइट, जल्दी बताएगा इसका सही जवाब क्या है। What is the right answer? अपने आंसर देते रहे और मेरे को बताते रहे कि इसका सही जवाब क्या होना चाहिए। What should be the right answer? Buddhist जो लोग हैं यहां पर सिक्किम में, वो इस डांस फेस्टिवल को मनाते हैं एंड द टाइम is या मंथ is दिसंबर। दिसंबर में आपका ये डांस फेस्टिवल सेलिब्रेट किया जाता है। ठीक है, तो एनुअली में अगर हम बात करें आपका तो दिसंबर में आपका ये आता है और अगर हम बात करें तो दसवें महीने में मनाया जाता है, लेकिन बुद्धिस्ट कैलेंडर। और अगर हम इंग्लिश कैलेंडर के हिसाब से देखें, ठीक है, तो वो जो दसवां महीना है वो आपका जो है दिसंबर में पड़ता है। तो इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका जवाब होगा आपका D, that is the right answer.
ठीक है, चलिए next, Netaji Subhash National Institute of Sports is located at. Netaji Subhash राष्ट्रीय खेल संस्थान कहां स्थित है? और ऑप्शन है आपके सामने लुधियाना, पटियाला, इंदौर या फिर कानपुर। तो बताइएगा इसका सही जवाब क्या है, what is the right answer? कहां पर Netaji Subhash National Institute of Sports ये आपका लोकेटेड है। जल्दी से अपने आंसर देते रहें और मेरे को बताते रहे सही जवाब क्या होना चाहिए, what should be right answer. अपने अपने आंसर दीजिएगा, मेरे को बताइएगा सही जवाब क्या है। लगभग डेढ़ घंटा बीत चुका है हमारी जो है मैराथन को, रिवीजन मैराथन को चलते हुए, बाकी और डेढ़ घंटा है, तो जुड़े रहिए मेरे साथ एंड साथ ही साथ लाइक एंड शेयर करते रहिए सेशन को ताकि और भी लोग इसका फायदा उठा सके। ऑलराइट, तो हम बात कर रहे हैं नेताजी सुभाष राष्ट्रीय खेल संस्थान की, तो ये आपका कहां स्थित है, कहां पर स्थित है? ये आपका स्थित है पटियाला में। ठीक है, Netaji Subhash National Institute of Sports ये पटियाला में लोकेटेड है, एशिया का लार्जेस्ट स्पोर्ट्स इंस्टीट्यूट है और 1961 में ये एस्टैब्लिश हो गया था। और इसमें आपका जिम भी है, वॉलीबॉल के लिए भी आपका फैसिलिटीज है, cycling, hockey, archery, wushu, arts, fencing training, ये सारी चीज आपका है। तो ऑफकोर्स अगर हम बात करें यहां पर तो Netaji Subhash National Sports of Institute ये आपका पटियाला में है। ऑलराइट, चलिए next question, dash is also known as the golden city. Dash को गोल्डन सिटी के नाम से भी जाना जाता है। ऑप्शन है जैसलमेर, साथ ही डूंगरपुर, जोधपुर और बूंदी। बताइएगा गोल्डन सिटी जो है उसके नाम से किसको जाना जाता है? गोल्डन सिटी, गोल्डन सिटी के नाम से किसको जाना जाता है? जल्दी बताइएगा इसका सही जवाब क्या होगा, what would be the right answer. अपने अपने आंसर दीजिएगा, मेरे को बताइएगा सही जवाब क्या होना चाहिए, what should be the right answer. Yes, इसका जो राइट आंसर होगा that would be Jaisalmer. Jaisalmer या फिर हिल फोर्ट ऑफ जैसल इसका नाम है। मतलब अगर हम बात करें, ठीक है, अगर हम यहां पर बात करें आपका, तो जैसलमेर का मतलब है हिल फोर्ट्स ऑफ जैसल, और जैसलमेर ही आपका जो है गोल्डन सिटी ऑफ इंडिया के नाम से भी जानी जाती है। ऑलराइट, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं, the Mohiniyattam dance form originated from which state? Mohiniyattam नृत्य शैली की उत्पत्ति किस राज्य से हुई? ऑप्शन है आपके सामने महाराष्ट्र, तमिलनाडु, केरला और कर्नाटका। तो इसका आंसर दीजिएगा मुझे, इसका सही जवाब क्या होगा, what would be right answer. अभी थोड़ी देर पहले ही हम बात कर रहे थे, है ना, अभी थोड़ी देर पहले ही हम बात कर रहे थे इस डांस फॉर्म की, और आपको इसका आंसर देना है, इसका सही जवाब क्या होगा, what would be right answer. Mohiniyattam ये कौन से राज्य से इसकी उत्पत्ति हुई है? तो बताइएगा इसका सही जवाब क्या है, what is the right answer. अपने आंसर देते रहे और मेरे को बताते रहे कि सही जवाब क्या होना चाहिए, what should be right answer.
ऑलराइट, देखते हैं कौन सही जवाब दे रहा है इसका। अभी थोड़ी देर पहले बताया था, बिल्कुल सही जवाब है आपका यहां पर, right answer would be Kerala. Kerala इसका बिल्कुल सही जवाब है। Alright, the right answer is Kerala. तो मोहिनीअट्टम जो है ये आपका केरला से इसकी उत्पत्ति हुई है। ऑलराइट, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, लेकिन उससे पहले कुछ इंपॉर्टेंट इंस्ट्रूमेंट्स जो कि आपके मोहिनीअट्टम से जुड़े हुए हैं, वो है आपका मृदंगम, इदाक्का, फ्लूट, वीणा और कुजितलाम। ठीक है, तो ये नाम आप याद रख लीजिएगा, कई बार पूछ लिया जाता है। जैसे एक पहले हमने क्वेश्चन देखा था कि भाई ये ये म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स आपके कौन से स्टेट से जुड़े हुए हैं। ऑलराइट, चलिए next question is whose birthday is celebrated as International Day of Non Violence? किसके जन्मदिन को अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस के रूप में मनाया जाता है? और आपके सामने ऑप्शन है सुभाष चंद्र बोस, जवाहरलाल नेहरू, महात्मा गांधी और राजेंद्र प्रसाद। तो इसका जवाब दीजिएगा, बहुत इजी है, तो जल्दी से इसका आंसर दीजिएगा। पूरे विश्व में अहिंसा का पाठ पढ़ाने वाले सिर्फ एक ही थे, ठीक है, तो अल्टीमेटली इसका आंसर आपको पता ही होगा। इसका आंसर दीजिएगा, मेरे को बताइएगा राइट आंसर क्या होना चाहिए, what should be the right answer. जल्दी से अपने आंसर देते रहे, मेरे को बताते रहे सही जवाब क्या होना चाहिए। और बिल्कुल अगर हम बात करें तो महात्मा गांधी है ना, गांधी जो है अहिंसा के लिए जाने जाते हैं। और अगर हम बात करें 2007 से इसको, इनके जो जन्मदिन है उसको जो है आपका international day of non violence के तौर पे भी मनाया जाने लगा। और टू बी वेरी ट्रू 15 जून 2007 से, ठीक है, ये आपका रेजोल्यूशन लिया गया यूनाइटेड नेशन के द्वारा, जनरल असेंबली के द्वारा, और उसके बाद इसको घोषित किया गया international day of non violence 2 अक्टूबर को, ठीक है। Next question, who is considered a pioneer of wind instrument shehnai? पवन वाद्य शहनाई के प्रणेता किसको माना जाता है? जाकिर खान, कबीर खान, बिस्मिल्लाह खान या फिर रहमत अली खान? आपको बताना इसका आंसर क्या है, what is the right answer. और अभी थोड़ी देर पहले इसका आंसर भी किसी ने दिया था मेरे को चैट में, तो जल्दी से इसका आंसर बताएगा, इसका सही जवाब क्या है, what is the right answer. अपने आंसर्स देते रहे, मेरे को बताते रहे, साथ ही साथ do not forget to like and share the session, like और शेयर भी करते रहे। तो हम बात कर रहे हैं आपका विंड इंस्ट्रूमेंट शहनाई की, तो शहनाई के प्रणेता किसको माना जाता है? यस ऑफ कोर्स, यहां पर अगर हम बात करें राइट आंसर क्या होगा इसका, इसका आंसर होगा आपका बिस्मिल्लाह खान, उस्ताद बिस्मिल्लाह खान या बिस्मिल्लाह खान, ये आपका जुड़े हुए हैं शहनाई से, पायनियर माना जाता है। और साथ ही साथ भारत रत्न इनको दिया गया था 2001 में। ऑलराइट, और साथ ही साथ बहुत सारी मूवीज में भी ये आपका जो है बिस्मिल्लाह खान जो है वो आपका शहनाई की साउंड आपका दे चुके हैं। चलिए next question, which city which city of India has a nickname Scotland of India?
यश शारद, बिल्कुल ठीक है। Which city of India has a nickname Scotland of India? Bharat के किस शहर को स्कॉटलैंड ऑफ इंडिया भी कहा जाता है? Coorg in Karnataka, Coimbatore in Tamil Nadu, Mumbai in Maharashtra या फिर कलकत्ता इन वेस्ट बंगाल। तो बताइएगा इसका सही जवाब क्या है, what is the right answer? अपने आंसर दीजिएगा और मेरे को बताइएगा स्कॉटलैंड ऑफ इंडिया किसको कहा जाता है। ऑलराइट, जल्दी बताइएगा इसका सही जवाब क्या है, what is the right answer? अपने आंसर देते रहे, मेरे को बताते रहे कि सही जवाब क्या है। What is the right answer? Yes, अगर हम बात करें इसकी राइट आंसर की तो वो होगा आपका कुर्ग इन कर्नाटका। ठीक है, कुर्ग को आपका स्कॉटलैंड कहा जाता है। और अगर हम बात करें तो एक्चुअली में इसको स्कॉटलैंड नाम इसलिए पड़ा क्योंकि मेनली अगर हम यहां पर बात करें तो जो स्कॉट्स थे, ठीक है, जो ब्रिटिश प्लांटर्स थे, उन्होंने जो है कुर्ग और स्कॉटलैंड के बीच में बहुत सारी सिमिलैरिटीज देखी और उसके बाद इसको जो है स्कॉटलैंड ऑफ इंडिया आपका कहने लगे। इसी के साथ साथ कुर्ग को कोडागू भी कहा जाता है। ठीक है, तो हो सकता है कि आपके एग्जाम में अभी कुर्ग ना आए, कुर्ग की जगह कोडागू हो, तो कोडागू या फिर कुर्ग एक ही है कर्नाटक में। ऑलराइट, चलिए next question, which which is the first state to declare a state butterfly? राजकीय तितली घोषित करने वाला पहला राज्य कौन सा है? और ऑप्शन है आपके सामने महाराष्ट्र, तमिलनाडु, केरला और कर्नाटका। तो जल्दी से आंसर दीजिएगा मेरे को इसका और बताइएगा इसका सही जवाब क्या है। What is the right answer? कौन से राज्य ने अपनी राज्य तितली घोषित की, राजकीय तितली घोषित की? तो आपको बताना इसका आंसर क्या होगा, what would be the right answer? अपने आंसर देते रहे, साथ ही साथ do not forget to share as well as like the session. तो जल्दी बताइएगा इसका सही जवाब क्या होना चाहिए, what should be the right answer? पहला राज्य जिसने स्टेट बटरफ्लाई घोषित की, तो फर्स्ट स्टेट जिसने कि आपका स्टेट बटरफ्लाई घोषित की, इसका आंसर क्या होगा? जल्दी से आंसर दीजिएगा, अपने आंसर देते रहे और मेरे को बताते रहे सही जवाब क्या होना चाहिए, what should be the right answer. अपने आंसर्स यहां पर कमेंट करते रहे और इसका आंसर क्या होगा? राइट आंसर वुड बी, इसका आंसर होगा आपका महाराष्ट्र। महाराष्ट्र इसका बिल्कुल सही जवाब है। और जो स्टेट बटरफ्लाई है यहां की वो है ब्लू मॉर्मोन। ब्लू मॉर्मोन जो है वो इसकी स्टेट बटरफ्लाई है। Alright, yes, Maharashtra is the right answer. Blue Mormon इसकी स्टेट बटरफ्लाई है। उसके बाद उत्तराखंड ने कॉमन पीकॉक को अपनी स्टेट बटरफ्लाई घोषित किया। फिर कर्नाटक ने जो है सदर्न बर्ड विंग्स को, फिर केरला ने मालाबार बैंडेड पीकॉक को, और रिसेंटली तमिलनाडु ने आपका तमिल योमैन जो है ये आपका घोषित किया। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका? Maharashtra would be the right answer. और ये यहां पर आप स्टेट बटरफ्लाईज देख सकते हैं। मैच द फॉलोइंग में भी क्वेश्चन आ सकता है, तो इनकी स्टेट बटरफ्लाईज भी आपको पता होनी चाहिए। ठीक है, चलिए next question, Which city is called as the Manchester of India? इनमें से किस शहर को भारत का मैनचेस्टर कहा जाता है? ऑप्शन है लुधियाना, हैदराबाद, अहमदाबाद और विशाखापट्टनम। तो बताइएगा इसका सही जवाब क्या होगा? What would be the right answer? अपने आंसर दीजिएगा और मेरे को बताइएगा सही जवाब क्या होना चाहिए। Yes Sharad, I have told you Sharad Thakur, yes, alright. जल्दी बताइएगा इसका सही जवाब क्या है? What is the right answer? अपने आंसर देते रहे और मेरे को बताते रहे सही जवाब क्या होगा। कौन से शहर को मैनचेस्टर कहा जाता है? मैनचेस्टर ऑफ इंडिया, भारत का मैनचेस्टर। इजी क्वेश्चन है, है ना। अगर हम यहां पर बात करें आपका, तो किसको मैनचेस्टर कहा जाएगा? जहां पर आपका जो है we have textiles of course, तो अहमदाबाद इसका सही जवाब है। Ahmedabad is the right answer. ठीक है, इसका सही जवाब क्या है? अहमदाबाद इसका बिल्कुल सही जवाब है। और साउथ का कोयम्बटूर है, बिल्कुल ठीक है। और मेरा कानपुर भी था कभी। चलिए, तो अगर हम बात करें अहमदाबाद सिटी जो है ये आपका मैनचेस्टर ऑफ इंडिया कहलाई जाती है। ऑलराइट, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Next question is who among the following was the first Indian to win a Grammy award? निम्न में से कौन ग्रैमी पुरस्कार जीतने वाला पहला भारतीय था? ऑप्शन है उस्ताद जाकिर हुसैन, पंडित विश्व मोहन भट्ट, पंडित रवि शास्त्री या पंडित शिव कुमार शर्मा। बताइएगा इसका सही जवाब क्या है? What is the right answer? अपने आंसर दीजिएगा और मेरे को बताते चले कि यहां पर ग्रैमी अवार्ड जीतने वाले पहले भारतीय कौन थे। ऑलराइट, तो बताइएगा इसका सही जवाब क्या होना चाहिए। What should be right answer? अपने आंसर्स कमेंट करते रहे, मेरे को बताते रहे। Do not forget to like and share the session. Like और शेयर भी करते रहिएगा। तीन घंटे लगातार static gk के क्वेश्चंस, वो क्वेश्चंस जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है और आपके एग्जाम्स में आने की पूरी पूरी संभावना है, वो लेकर आपके सामने आए हैं। और इसी तरीके के क्वेश्चन आपको सारे क्वेश्चंस में जो भी आप एग्जाम देते हैं, चाहे वो CDS का एग्जाम हो, CAPF का एग्जाम हो, एनडीए का एग्जाम हो, हर एक क्वेश्चन पेपर में आपको इस तरीके के क्वेश्चन मिलेंगे। तो यस, हम बात कर रहे हैं किनकी? उस्ताद जाकिर हुसैन, पंडित विश्व मोहन भट्ट, पंडित रविशंकर और पंडित शिव कुमार शर्मा। इन चारों में से सबसे पहले व्यक्ति जिनको कि आपका ग्रैमी अवार्ड मिला था वो थे Pandit Ravishankar. First Grammy award Pandit Ravishankar को आपका मिला था। और साथ ही साथ सितार जो ये आपका बजाते हैं, ठीक है, सितार के जो है आपके वो है मतलब प्लेयर है। Alright, next question, who was the second longest serving prime minister? दूसरे सबसे लंबे समय तक सेवा करने वाले प्रधानमंत्री कौन थे? ऑप्शन है इंदिरा गांधी, नरेंद्र मोदी, मनमोहन सिंह या फिर अटल बिहारी वाजपेयी। जल्दी बताइएगा इसका सही जवाब क्या होना चाहिए। What should be right answer? And अपने आंसर्स देते रहे, अपने आंसर्स देते रहे, मेरे को बताते रहे भाई सही जवाब क्या होना चाहिए। What should be right answer? Longest serving, second longest serving prime minister. तो जल्दी से अपने आंसर दीजिएगा, मेरे को बताइएगा सही जवाब क्या है। What is the right answer? Second longest की हम बात कर रहे हैं, we are talking about second longest, दूसरे सबसे लंबे समय तक सेवा देने वाले प्रधानमंत्री कौन थे इनमें से?
बिल्कुल, अगर हम यहां पर बात करें इसका आंसर क्या होगा? The right answer would be C, Manmohan Singh. काफी बच्चे यहां पर कंफ्यूज हैं, ठीक है। मनमोहन सिंह 10 साल तक लगातार प्रधानमंत्री रहे, 10 साल 4 दिन तक, ठीक है, और साथ ही साथ ओल्डेस्ट लिविंग प्राइम मिनिस्टर भी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं, the headquarters of Indian Golf Union is located at. भारतीय गोल्फ संघ का मुख्यालय कहां स्थित है? ऑप्शन है दिल्ली, मुंबई, पुणे और जयपुर। आपको बताना है इसका सही जवाब क्या होगा। What would be the right answer? Headquarter of Indian Golf Union, IGU, Indian Golf Union, ये आपका कहां पर लोकेटेड है? बताइएगा सही जवाब क्या होना चाहिए। What should be right answer? जल्दी से आंसर दीजिएगा। इंडियन गोल्फ यूनियन कहां पर लोकेटेड है? पुणे। नहीं, इसका सही जवाब होगा अगर हम बात करें तो yes, the right answer would be Delhi. Indian Golf Union का जो हेडक्वार्टर है ये आपका दिल्ली में लोकेटेड है, न्यू दिल्ली में। बिल्कुल सही जवाब है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं, initially Royal Calcutta Golf Club जो है वो आपका एस्टैब्लिश हुआ था, बाद में इंडियन गोल्फ यूनियन जो है वो आपका 1955 में, और उसके बाद जो है इंडियन गोल्फ यूनियन जो है ये आपका एस्टैब्लिश किया गया, ठीक है। चलिए next question, who was the first woman musician to get Bharat Ratna? Bharat Ratna पाने, पाने वाली पहली भारतीय सॉरी पहली महिला संगीतकार कौन थी? और आपके सामने ऑप्शन है अमृत कौर, एम एस सुब्बुलक्ष्मी, लता मंगेशकर या फिर उर्मिला राव। बताइएगा इसका सही जवाब क्या होगा। What is the right answer? जल्दी बताइएगा इसका सही जवाब क्या होना चाहिए। पहली भारतीय महिला जिनको कि आपका भारत रत्न पुरस्कार दिया गया, भारत रत्न दिया गया। जल्दी बताइएगा इसका सही जवाब क्या है। What is the right answer? अपने आंसर दीजिएगा और मेरे को बताइएगा इसका सही जवाब क्या है। What is the right answer? अपने आंसर देते रहें और मेरे को बताते रहें सही जवाब क्या होना चाहिए इसका। और हम बात कर रहे हैं आपका, वी आर टॉकिंग अबाउट जो आ, ठीक है, तो हम यहां पर बात कर रहे हैं आपका भारत रत्न पाने वाली पहली महिला संगीतकार, तो M S Subbulakshmi will be the right answer. इसका आंसर क्या होगा? बी इसका सही जवाब होगा, बिल्कुल सही बात है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं, Yes, option B is right answer. Name the first Odissi musical classical dancer from Odisha who was conferred Padma Vibhushan award. Odisha के पहले ओडिसी शास्त्रीय नर्तक का नाम बताइए जिन्हें पद्म विभूषण पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। ऑप्शन है आपके सामने विजयिनी सतपथी, सोनल मानसिंह, गंगाधर प्रधान और केलुचरण महापात्रा। आपको बताना इसका सही जवाब क्या होगा। What would be the right answer. अपने आंसर देते रहें और मेरे को बताते रहें सही जवाब क्या होना चाहिए। First Odissi classical dancer from Odisha जिनको कि पद्म विभूषण अवार्ड दिया गया, पद्म विभूषण अवार्ड मिला इनको। और जल्दी से इसका आंसर दीजिएगा, मेरे को बताइएगा। And do not forget to like and share the session. Share जरूर कीजिएगा अपने फ्रेंड्स के साथ, शेयर करते रहें, लाइक करते रहें सेशन को। पहले ओडिसी क्लासिकल डांसर ओडिशा से जिनको पद्म विभूषण दिया, इसका आंसर होगा आपका D, Kelucharan Mohapatra. That is the right answer, Kelucharan Mohapatra, D इसका सही जवाब है। ऑलराइट, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखिएगा। Next question is Dolly, the first cloned living being created at Roslin Institute in Scotland was. Scotland में रॉसलिन इंस्टीट्यूट में बनाई गई पहली क्लोन जीवित डॉली एक डैश थी। आपके सामने ऑप्शन है काउ यानी गाय, या फिर डॉग यानी कुत्ता, शीप यानी भेड़ और बिल्ली यानी कैट। तो आपको बताना है इसका सही जवाब क्या होगा। What would be the right answer. First mammal, first mammal जिसको कि क्लोन किया गया, इजी क्वेश्चन है और सभी को पता होगा, डॉली नाम इसको दिया गया and this was a sheep. ये आपका क्या थी? शीप थी। तो ऑफकोर्स आंसर क्या हो जाएगा? C would be the right answer. बिल्कुल सही बात है, यहां पर आपका आंसर होगा सी, और ये 1996 से 2003 तक आपका रही। Next, who is known as father of missile programme in India? Bharat में मिसाइल कार्यक्रम के जनक के रूप में किसे जाना जाता है? एपीजे अब्दुल कलाम, के सिवन, जी सतीश रेड्डी या फिर विक्रम साराभाई। बताइएगा और इसका आंसर अगेन बहुत इजी आंसर है और मेरे को बताइएगा इसका सही जवाब क्या होना चाहिए। What should be the right answer. अपने आंसर देते रहे और मेरे को बताते रहे सही जवाब क्या होना चाहिए। Alright, and do not forget to like and share the session as well. Like और शेयर भी करते रहे। ऑलराइट, यस, बिल्कुल सही बात है। Missile man of India, missile man of India की बात करें तो हमारे जो पूर्व में राष्ट्रपति भी रहे डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम, उन्हीं की बात हम कर रहे हैं। बिल्कुल यहां पर अगर हम बात करें ए बिल्कुल सही जवाब होगा, A would be the right answer. ठीक है, चलिए next question is who among the following is the founder of the field of psychoanalysis? निम्न में से कौन मनोविश्लेषण के क्षेत्र के संस्थापक हैं? और आपके सामने है ऑप्शन कार्लन कार्ल जंग, इसी के साथ साथ जीन पियाजे, फिर आपका सिगमंड फ्रायड और के काई टी एरिक्सन। आपको बताना है साइको एनालिसिस के आपके जो है इनमें से जनक कौन से हैं।
मनोविश्लेषण, साइको एनालिसिस। जल्दी बताएगा इसका सही जवाब क्या है, what is the right answer. और साइको एनालिसिस बेसिकली क्या है, इट इज अ फील्ड या फिर आपका थ्योरीज है या फिर थेरेपेटिक आपके टेक्निक्स हैं जो हमारे अनकॉन्शियस माइंड से रिलेटेड है। एंड यस, अगर हम यहां पर बात करें इसका आंसर क्या होना चाहिए, what should be right answer. अपने आंसर देते रहे, मेरे को बताते रहे सही जवाब क्या है, अपने आंसर्स जो है वो यहां पर कमेंट करते रहे। और इसका आंसर जो है क्या होना चाहिए, what should be right answer. Raman Singh, Tanwar, पहले फ्रूड और उसके बाद बी। नहीं, इसका जो राइट आंसर है that is Sigmund Freud. ठीक है, सिगमंड फ्रूड ये आपका बिल्कुल सही जवाब होगा। ठीक है, अगर हम बात करें सिगमंड फ्रूड, ये फाउंडर है साइको एनालिसिस के, अनकॉन्शियस माइंड से रिलेटेड थ्योरीज और आपका थेरेपेटिक टेक्निक्स जो है वो आपका साइको एनालिसिस में होती है। इसी के साथ साथ अगर हम बात करें काइटी एरिक्सन जो है ये आपका जो कैटास्ट्रॉफिक इवेंट्स होते हैं उसके ऊपर आपका जो है बात करते हैं, सोशल कॉन्सिक्वेंसेस बताते हैं, साथ ही साथ कंस्ट्रक्टिविस्ट थ्योरी ऑफ नोइंग के आपके जो है उससे जुड़े हुए हैं। जीन पियागेट की बात करें तो चाइल्ड डेवलपमेंट से ये आपका रिलेटेड है, और कार्ल जंग ये एनालिटिकल साइकोलॉजी के फाउंडर है। ठीक है, एनालिटिकल साइकोलॉजी के। लेकिन साइको एनालिसिस की बात करें तो वो सिगमंड फ्रूड होगा। ठीक है, सिगमंड फ्रूड साइको एनालिसिस और कार्ल जंग एनालिटिकल साइकोलॉजी। चलिए next question, alright, next question is Indus river dolphin is the national aquatic animal of which of the following countries. Sindhu नदी डॉल्फिन निम्न में से किस देश का राष्ट्रीय जातीय जलीय जानवर है? और आपके सामने ऑप्शन है पाकिस्तान, नेपाल, बांग्लादेश या फिर आपका श्रीलंका। इंडस रिवर डॉल्फिन की हम बात कर रहे हैं, तो बताइएगा इसका सही जवाब क्या होगा, what would be right answer. कौन से देश का एक्वाटिक एनिमल है, नेशनल एक्वाटिक एनिमल है इंडस रिवर डॉल्फिन। ऑलराइट, तो यहां पर अपने आंसर दीजिएगा, मेरे को बताइएगा इसका सही जवाब क्या होना चाहिए, what should be right answer. अपने आंसर देते रहें और मेरे को बताते रहें सही जवाब क्या होगा, what would be the right answer. तो काफी बच्चे यहां पर सी बोल रहे हैं, पाकिस्तान, नेपाल, बांग्लादेश और श्रीलंका। तो यहां पर अगर हम बात करें इसका आंसर क्या होना चाहिए, what should be right answer, इसका आंसर होना चाहिए आपका ए। ठीक है, अगर हम बात करें A is the right answer, Pakistan. ठीक है, पाकिस्तान में आपका पाकिस्तान ने नेशनल एक्वेटिक एनिमल को डिक्लेयर किया है इंडस रिवर डॉल्फिन को। ऑलराइट, ठीक है, चलिए next question is, next question आप देखिएगा। और बिल्कुल अगर हम बात करें, नहीं ऐसा नहीं है, ये स्पीशीज जो है वो आपको इंडस, मेघना और ब्रह्मपुत्रा में भी मिलेगी, है ना। तो ऐसा नहीं कि बांग्लादेश में जाती नहीं है, ठीक है, तो you will find Indus river dolphin in मेघना ऑल्सो। मेघना जो है आपका बांग्लादेश में है, ठीक है, ब्रह्मपुत्रा जो है वो भी आपका बांग्लादेश से बह रही है। ऑलराइट, चलिए next question, World Disability Day celebrated on, विश्व विकलांगता दिवस किस दिन मनाया जाता है? और आपके सामने ऑप्शन है तेरह नवंबर, तीन दिसंबर, सत्ताईस सितंबर या फिर सत्रह अक्टूबर। बताइएगा इसका सही जवाब क्या होगा। What would be the right answer? अपने आंसर देते रहे, मेरे को बताते रहे सही जवाब क्या होना चाहिए। What should be the right answer? And do not forget to like and share the session. Like और शेयर भी कीजिएगा, जिन्होंने अभी तक लाइक नहीं किया है do like the session, और शेयर नहीं किया है तो शेयर भी करते रहे सेशन को। ऑलराइट, तो हम बात कर रहे हैं, we are talking about World Disability Day, तो ये आपका कब मनाया जाता है? डेट याद नहीं, कोई बात नहीं, डेट याद नहीं है तो मंथ तो याद होगा, है ना, डेट याद नहीं है तो मंथ तो याद होगा, क्योंकि ये सारे मंथ अलग अलग हैं। तो ऑफकोर्स दिसंबर में मनाया जाता है और तीन दिसंबर को आपका मनाया जाता है, ठीक है। तो ऑफकोर्स आंसर यहां पर होगा आपका B, B will be the right answer. Next, the land of black diamond is the nickname of city. आपको बताना है ब्लैक डायमंड की भूमि किस शहर का उपनाम है, और आपके सामने ऑप्शन है आसनसोल वेस्ट बंगाल में, कोलकाता वेस्ट बंगाल में, इलाहाबाद इन उत्तर प्रदेश या प्रयागराज, या फिर आपका नन ऑफ दिस। ठीक है, तो आपको बताना है इसका सही जवाब क्या होगा। What would be the right answer? Black diamond, land of black diamond किसको कहा जाता है? जल्दी से अपने आंसर देते रहे और मेरे को बताते रहे इसका सही जवाब क्या होना चाहिए। What should be the right answer? अपने आंसर देते रहेगा, मेरे को बताते रहिएगा सही जवाब क्या है, what is the right answer. तो अपने आंसर देते रहे, साथ ही साथ do not forget to like and share the session, like और शेयर भी करते रहे। और ब्लैक डायमंड, ब्लैक डायमंड क्या है? कोल, है ना, कोयला यानी कि coal, that is black diamond. और आसनसोल जो है वहां पर आपका जो मेन प्रोड्यूसर है आपका कोल का, तो इसी वजह से अगर हम बात करें आसनसोल इसका सही जवाब होगा। ठीक है, मेजर प्रोड्यूसर है कोल का हमारे कंट्री में आसनसोल, और इसीलिए इसको लैंड ऑफ ब्लैक डायमंड्स कहा जाता है। कोलकाता को सिटी ऑफ जॉय कहा जाता है, ठीक है, और ये सिटी ऑफ जॉय इसलिए कहा जाता है क्योंकि 1985 में एक नॉवल जो लिखा गया था जिसकी वजह से इसको सिटी ऑफ जॉय कहा जाता है, और सिटी ऑफ प्राइम मिनिस्टर्स कहा जाता है या संगम सिटी कहा जाता है, अबोर्ड ऑफ गॉड कहा जाता है इलाहाबाद को या प्रयागराज को। ऑलराइट, चलिए, the first Nobel Prize in physics was awarded to, पहला भौतिक में नोबेल पुरस्कार किसको प्रदान किया गया? आपके सामने ऑप्शन है विल्हेम कॉनराड रॉन्टजन, जॉन बार्डीन या फिर आइजैक न्यूटन या फिर अल्फ्रेड नोबेल। आपको बताना है इनमें से किसको जो है आपका पहला नोबेल प्राइज दिया गया था।
पहला नोबेल प्राइज फिजिक्स में, फिजिक्स का पहला नोबेल प्राइज किसको दिया गया था? जल्दी बताइएगा, इसका आंसर दीजिएगा, मेरे को कमेंट करके अपने आंसर बताते रहें और देखते हैं इसका सही जवाब क्या होना चाहिए। We are talking about physics, तो फिजिक्स का सबसे पहला नोबेल प्राइज किसको मिला था? यस बिल्कुल, अगर हम बात करें आपका तो डब्ल्यू सी रॉन्टजन, बिल्कुल इनको आपका जो ये पुरस्कार दिया गया था। और साथ ही साथ अगर हम बात करें तो ये एक्सरे के जनक भी माने जाने जाते हैं। एक्सरेज जो हम यूज करते हैं फ्रैक्चर्स को डिटेक्ट करने के लिए, लीकेजेस को डिटेक्ट करने के लिए, तो वो एक्सरेज जो है वो ये आपका इन्होंने ही उसकी खोज की थी। बिल्कुल एक्सरे जो है वो इन्होंने ही खोजा था और पहले व्यक्ति हैं जिनको कि आपका नोबेल पुरस्कार दिया गया था फिजिक्स में, यानी कि भौतिकी में। Who is the first man in the world to have climbed Mount Everest twice? Mount Everest पर दो बार चढ़ाई करने वाला दुनिया का पहला व्यक्ति कौन था, है ना? और ऑप्शन है आपके सामने नवांग गोम्बू, ग्रीन बूट्स, कैंटन कूल या एपा शेरपा। तो आपको बताना है इसका सही जवाब क्या होगा। What would be the right answer? अपने आंसर देते रहें और मेरे को बताते रहें सही जवाब क्या होना चाहिए। माउंट एवरेस्ट पर दो बार चढ़ने वाला व्यक्ति कौन था? पहली बार दो बार, है ना, एक बार में मजा नहीं आया इन्हें, ये दूसरी बार भी चले गए। ठीक है, तो इसका आंसर क्या होगा? What would be right answer? अपने आंसर देते रहे और मेरे को बताते रहे सही जवाब क्या होना चाहिए। एंड अगर हम बात करें यहां पर तो इसका सही जवाब क्या होगा? What would be right answer? Yes, अगर हम यहां पर बात करें, कंफ्यूज मत होना बेटा, एपा शेरपा नहीं, इसका आंसर होगा नवांग गोम्बू। नवांग गोम्बू की अगर हम बात करें तो 1965 में इन्होंने जो है आपका माउंट एवरेस्ट को दो बार जो है आपका कवर कर लिया था और एक बार नहीं दो बार ये सबसे पहले बार आपका जो है माउंट एवरेस्ट को चढ़ने वाले व्यक्ति बने। ऑप्शन होगा नवांग गोम्बू। और ये भी हमने फर्स्ट इन इंडिया वर्ल्ड में आपका कवर किया था, जो मेरा सेशन हुआ था static gk पर फर्स्ट इन इंडिया वर्ल्ड, उस पर हमने इसको पूरी तरीके से कवर किया था, नवांग गोम्बू। ठीक है, चलिए next question, pivoting is related to which of the following games? Pivoting किस खेल से संबंधित है? ऑप्शन है आपके सामने हॉकी, वॉलीबॉल, बैडमिंटन या फिर बास्केटबॉल। तो बताइएगा इसका सही जवाब क्या है। What is right answer? अपने आंसर दीजिएगा और देखते हैं इसका सही जवाब क्या होगा। <clears throat> सही जवाब क्या होगा? What would be the right answer? Alright, जल्दी बताइएगा इसका सही जवाब क्या होना चाहिए। पिवटिंग कौन से आपका खेल से संबंधित है? यस, बिल्कुल सही बात है, इसका आंसर होगा बेटा बास्केटबॉल। बास्केटबॉल से संबंधित है पिवटिंग, है ना, it is related to basketball. ठीक है, होता क्या है कि एक्चुअली में yes basketball is the right answer, बिल्कुल इसका आंसर होगा आपका डी। और अगर हम बात करें पिवटिंग में क्या होता है कि जो बॉल हैंडलर होता है, ठीक है, वो क्या करता है, रोटेट करता है around the pivot foot without picking up, और उसको हम क्या बोलते हैं, पिवटिंग कहा जाता है। चलिए next question, national achievement survey is conducted by, राष्ट्रीय उपलब्धि सर्वेक्षण या नेशनल अचीवमेंट सर्वे किसके द्वारा आयोजित किया जाता है? ऑप्शन है एनसीईआरटी, एनएसएसओ, प्राइवेट एनजीओ या फिर सीएसओ। बताइएगा इसका सही जवाब क्या है, what is the right answer. अपने आंसर देते रहे, मेरे को बताते रहे सही जवाब क्या होना चाहिए। नेशनल अचीवमेंट सर्वे ये आपका किसके द्वारा कंडक्ट होता है? नेशनल अचीवमेंट सर्वे कौन कंडक्ट कराता है? बताइएगा इसका सही जवाब क्या होना चाहिए। नेशनल अचीवमेंट सर्वे किसके द्वारा कंडक्ट कराया जाता है? एनसीईआरटी, एनएसएसओ, प्राइवेट एनजीओ या फिर सीएसओ। ऑलराइट, जल्दी से आंसर देते रहे अपने और आंसर्स देके मेरे को बताते रहे इसका सही जवाब क्या होना चाहिए, what should be right answer. और यहां पर देखते हैं, थोड़ा सा ट्रिकी क्वेश्चन है, ठीक है, और मैं जानता हूं काफी बच्चे इसका गलत आंसर देने वाले हैं, तो जल्दी से अपने आंसर दीजिएगा। मेरे पास आंसर आ रहे हैं अभी डी और बी में से, डी और बी में से शायद, है ना, नहीं पता, बी और डी शायद, सी भी आया मेरे पास, प्राइवेट एनजीओ, ठीक है, जो बच्चे गूगल कर रहे हैं उनको आंसर पता चल गया है, है ना। तो अगर हम बात करें यहां पर इसका आंसर क्या होगा, the right answer would be NCERT. NCERT जो है इसको कंडक्ट कराता है, एनसीईआरटी नेशनल अचीवमेंट सर्वे को कंडक्ट कराता है। गांव में और शहर में दोनों जगह आपका कन्वर्ट होता जो है कंडक्ट होता है, गांव में भी शहरों में भी। और अगर हम बात करें तो स्कूल बेस्ड सर्वे है, नेशनल अचीवमेंट सर्वे जो है स्कूल बेस्ड सर्वे है, इसलिए एनसीईआरटी के द्वारा कंडक्ट होता है। Next, the headquarters of Indian rugby football union is located at, भारतीय रग्बी फुटबॉल संघ का मुख्यालय कहां स्थित है? ऑप्शन है आपके सामने दिल्ली, मुंबई, पुणे या फिर शिमला। तो बताइएगा इसका सही जवाब क्या होगा, what would be right answer. Indian rugby football union ये आपका कहां पर लोकेटेड है, ये आपको बताना है। जल्दी से अपने आंसर देते रहें and do not forget to like and share. अगर आपने अभी तक लाइक और शेयर नहीं किया है तो लाइक और शेयर भी कीजिएगा। आउट ऑफ सिलेबस, ऑलराइट, जल्दी बताइएगा इसका सही जवाब क्या है। इंडियन रग्बी फुटबॉल यूनियन आपका कहां पर लोकेटेड है? दिल्ली, मुंबई, पुणे या शिमला? भारतीय रग्बी फुटबॉल संघ कहां पर स्थित है? और इसका आंसर क्या होगा? The right answer would be The right answer would be B. ठीक है, इसका आंसर है आपका मुंबई। ठीक है, मुंबई में आपका लोकेटेड है इंडियन रग्बी फुटबॉल यूनियन का हेडक्वार्टर्स। ऑलराइट, तो राइट आंसर इज मुंबई। चलिए next, Kai monastery is the oldest and biggest monastery situated in the state of. काई मठ किस राज्य में सबसे स्थित सबसे पुराना और सबसे बड़ा मठ है? आंध्र प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, असम या फिर मणिपुर? बताइएगा इसका सही जवाब क्या होगा। What would be the right answer? जल्दी बताइएगा इसका सही जवाब क्या है। Thank you Raman. Alright, जल्दी बताइएगा इसका सही जवाब क्या होना चाहिए। काई मोनास्ट्री आपका कौन से राज्य में स्थित है? बंबई, बिल्कुल सही बात है, बंबई। ऑलराइट, बताते रहिएगा यहां पर, मेरे को बताइएगा इसका सही जवाब क्या होगा। क्लास टाइमिंग बता दीजिए बेटा, ये फाइव टू एट हमारी क्लास चलेगी। लगातार हम आपके लिए रिवीजन मैराथन लेकर आ रहे हैं, तो जो रिवीजन मैराथन है इसमें हमारी जो क्लासेस हैं शाम को पांच बजे से आठ बजे तक लगातार आपकी चलती रहेंगी। ऑलराइट, तो इसका आंसर क्या होगा? काई मोनास्ट्री आपका कहां लोकेटेड है? यस बिल्कुल, अगर हम बात करें आपका हिमाचल प्रदेश में, ओल्डेस्ट एंड बिगेस्ट मोनास्ट्री है और ये आपका हिमाचल प्रदेश में है और इसका आंसर हो जाएगा बी। बिल्कुल सही बात है, आपका तिब्बतन बुद्धिस्ट मोनास्ट्री है। और साथ ही साथ अगर हम बात करें गिलगुप्पा सेक्ट जो स्पीति वैली में है उनकी ये आपका बुद्धिस्ट मोनास्ट्री है। साथ ही साथ इसमें जो है सबसे पुरानी मोनास्ट्री है, मठ है सबसे पुराना। ठीक है, चलिए next question, the term backstick is used for in which of the following games और स्पोर्ट? बैकस्टिक शब्द का प्रयोग निम्न में से किस खेल में किया जाता है? ऑप्शन है बैडमिंटन, बास्केटबॉल, हॉकी या वॉलीबॉल। मेरे से बात करो, क्या बात करनी है यूपीएससी शायरी। वैसे यूपीएससी जो है उसकी तैयारी करते करते आदमी शायर हो ही जाता है, है ना। Conduct mega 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 marathon, all right Vinay don't worry, हमारा जो मेगा मैराथन है वो भी आपका कंडक्ट होगा एंड uh, वो हमारी जो कंडक्ट होने वाली है लगातार 12 घंटे की आपका मैराथन होगी and that would be on twenty first, ठीक है, 21 तारीख को आपका कंडक्ट होगी। ऑलराइट, तो जल्दी बताएगा इसका सही जवाब क्या है, what is the right answer. और बैक स्टिक कहां पर यूज की जाती है, कौन से स्पोर्ट में? तो बिल्कुल सही बात है आपका बैक स्टिक जो है वो आपका हॉकी में यूज की जाती है। सी बिल्कुल सही जवाब होगा इसका, राइट आंसर जो है वो आपका that would be सी, ठीक है, हॉकी। चलिए next question, where is Pandrethan temple located? Pandrethan मंदिर कहां स्थित है? केरला, आंध्र प्रदेश, जम्मू कश्मीर या फिर तमिलनाडु? आपको बताना इसका सही जवाब क्या है, what is the right answer. अपने आंसर देते रहे, बाकी तो किसी में स्टिक यूज नहीं होती बिल्कुल।
लेकिन एक जगह और होती है, है ना, बैक स्टिक और फॉरवर्ड स्टिक दोनों यूज होती है। जब बच्चे पढ़ाई नहीं करते तो फिर बैक स्टिक और फॉरवर्ड स्टिक का भी यूज होता है उसमें, है ना। तो जल्दी से आंसर दीजिएगा, मेरे को बताते रहिएगा इसका सही जवाब क्या है, what is the right answer. अपने आंसर्स यहां पर कमेंट करते रहें एंड मेरे को बताते रहें। तो यहां पर पांडरेथन टेम्पल की हम बात कर रहे हैं। पांडरेथन टेम्पल जो है ये आपका कहां पर लोकेटेड है, वेयर इट इज लोकेटेड? बिल्कुल अगर हम बात करें तो ये आपका जो है लोकेटेड है जम्मू एंड कश्मीर में, ठीक है। जम्मू एंड कश्मीर में पांडरेथन टेम्पल जो है दैट इज लोकेटेड. और खासकर बिल्कुल ये आपका किंग पार्था है जो कि आपके कश्मीर को जो है आपका जो है रूल कर रहे थे 1921 से 1931 के बीच में। तो वहां पर किंग पार्था के जो मंत्री हैं उनका नाम था आपका जो है मेरू, उन्होंने ये आपका पांडरेथन टेम्पल आपका बनवाया था और ये जो है शिव जी को आपका जो है समर्पित है। यहां पर अगर हम बात करें झेलम नदी इसके करीब से बह रही है, तो यहां पर आपका जो है सही जवाब क्या हो जाएगा, the right answer would be Jammu and Kashmir. और इसको रिजुविनेट किया गया है चिनार कोर ने आपका इंडियन आर्मी के, ठीक है। चलिए, in tennis which are the following scores is a complete set. Tennis में निम्नलिखित में से कौन सा स्कोर एक पूर्ण सेट है? और आपके सामने है छह पांच, छह छह, पांच तीन या छह चार। तो बताइएगा इसका सही जवाब क्या होगा, what would be the right answer. Tennis में एक पूर्ण सेट कौन सा है? जल्दी बताइएगा इसका सही जवाब क्या है, what is the right answer. Laptop में मेरे इमोजी नहीं है, emoji you can select still, है ना। आप जो है चैट में नीचे जब चैट होती है तो उसके बराबर में एक इमोजी वाला भी ऑप्शन होता है, है ना। कंप्लीट सेट की हम बात करें, कंप्लीट सेट क्या होगा? Thank you for free class देने के लिए, मैं आज पहली बार ही ऐड हुआ हूं आपके साथ, thank you sir. Alright, तो डोंट वरी, जितने भी बच्चे हमारे साथ पहली बार ज्वाइन हुए हैं मैं उनको कहना चाहता हूं कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ताकि फ्यूचर वीडियोस भी आप देख सकें, ठीक है। जल्दी बताएगा इसका सही जवाब क्या है, what is the right answer. छह छह ही कंप्लीट सेट है, आइडिया नहीं है लेकिन नहीं, कंप्लीट सेट क्या होता है? कंप्लीट सेट होता है आपका बेसिकली जब आपके जो है टोटल सेट्स, मतलब कंप्लीट सेट्स आपके खेल लिए जाते हैं, ठीक है, यानी कि 10 सेट्स, तो छह चार that would be a complete set, है ना। 10 पॉइंट्स आपके हो गए। तो पॉइंट्स होते हैं, गेम्स होते हैं, सेट्स होते हैं। तो अगर हम बात करें आपका, तो सेट में जो है आपका मिनिमम तो आपके 6 होते हैं सेट्स, और उसके बाद अगर हम बात करें तो आ, ये आपके फिर आपके अगर बढ़ते चले जाएं तो आपके जो है 10 तक पहुंच सकते हो। तो छह चार that is the complete set. तो इसलिए आपका जो आंसर क्या होगा, D will be the right answer.
Next question, which city of India is known as city of bridges? Bharat के किस शहर को पुलों का शहर भी जाना जाता है? ऑप्शन है सूरत, मुंबई, कोयम्बटूर और आपका चंडीगढ़। तो आपको बताना है इसका सही जवाब क्या है। सिटी ऑफ ब्रिजेस किसको कहा जाता है? सिटी ऑफ ब्रिजेस किसको कहा जाता है? जल्दी से अपने आंसर देते रहे, मेरे को बताते रहे। साथ ही साथ थोड़ा टाइम और है ना, लगभग सात बज गए हैं, लगभग क्या सात बज ही गए हैं, तो बस एक घंटा और मेरे साथ बने रहे। और आज हम यहां पर करने वाले हैं बहुत बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट जो आपके क्वेश्चंस हैं उनको यहां पर हम कवर करेंगे। और अगर हम बात करें आपका, तो we are talking about city of bridges. आप यूपीएससी की भी फ्री क्लास लाओ ना, क्योंकि मुझे जीके में ज्यादा प्रॉब्लम हो रही है। कोई बात नहीं, आप हमारे साथ जुड़े रहें, आपकी जीके मजबूत कर देंगे, ठीक है। तो अगर हम बात करें इसका आंसर क्या होगा, यस सूरत बिल्कुल सही जवाब है आपका। City of bridges is Surat, ठीक है। सूरत में बहुत सारे ब्रिजेस हैं और इसी वजह से इसको सिटी ऑफ ब्रिजेस कहा जाता है। साथ ही साथ अगर हम बात करें तापी नदी के किनारे यह बसा हुआ शहर एक पोर्ट सिटी भी है और इसको बेस्ट सिटी भी अवार्ड दिया गया था आपका annual survey of India city systems in 2013, ठीक है। तो आंसर क्या होगा आपका? Surat will be the right answer, ठीक है। चलिए next question is, where is Rashtriya Indian Military College located? राष्ट्रीय भारतीय सैन्य महाविद्यालय कहां स्थित है? मोहाली, देहरादून, दार्जिलिंग या फिर दिल्ली? बताइएगा इसका सही जवाब क्या होगा। What would be the right answer? राष्ट्रीय इंडियन मिलिट्री कॉलेज कहां पर लोकेटेड है? तो जल्दी से अपने आंसर देते रहे, मेरे को बताते रहे सही जवाब क्या होना चाहिए। What should be the right answer? जल्दी बताएगा इसका सही जवाब क्या होगा। What would be the right answer? राष्ट्रीय इंडियन मिलिट्री कॉलेज की हम बात कर रहे हैं या फिर हम बात कर रहे हैं आपका आरआईएमसी की। तो आरआईएमसी जो है that is located in Dehradun, Dehradun में है और इसको पहले जो है Prince of Wales Royal Indian Military College कहा जाता था, Prince of Wales Royal Indian Military College, और बाद में इसका नाम जो है चेंज करके और आपका आरएमसी कर दिया गया जब हम आजाद हो गए। ऑलराइट, यस बिल्कुल। तो अगर हम बात करें आपका, इसका आंसर हो जाएगा B. Next, which of the following is the national bird of Afghanistan? निम्न में से कौन सा अफगानिस्तान का राष्ट्रीय पक्षी है? Golden eagle, robin, red breast या फिर आपका वाइल्ड टर्की या फिर हुपू। आपको बताना है इसका सही जवाब क्या होगा। What would be the right answer? अपने आंसर्स देते रहे और मेरे को बताते रहे इसका सही जवाब क्या होना चाहिए। अफगानिस्तान की जो है नेशनल बर्ड कौन सी है या राष्ट्रीय पक्षी कौन सा है, और आपके सामने ऑप्शंस हैं, तो जल्दी से आप मेरे को इसका आंसर दीजिएगा और मेरे को बताइएगा इसका सही जवाब क्या है।
What is the right answer? तो जल्दी से अपने आंसर देते रहे, मेरे को बताते रहे। एंड तबीयत खराब होने की वजह से रिवीजन सही से नहीं हो पा रहा है, क्या करें? बेटा ये मैं हमेशा कहता हूं, ठीक है। अगर मैं आपको बात करूं तो ये जो मौसम होता है ना, जब आपके एग्जाम्स आते हैं, जैसे अप्रैल हो गया, फरवरी से लेकर अप्रैल तक का, फिर आपके एग्जाम्स होंगे आपके अगस्त वाले महीने में, ये वो टाइम पीरियड होता है कि जब हम सबसे ज्यादा बीमार पड़ते हैं, क्योंकि मौसम में परिवर्तन होता है, ठीक है। तो अल्टीमेटली क्या होता है, ये वो टाइम पीरियड है जबकि आपको सबसे ज्यादा अपनी सेहत का ख्याल रखना है, इस टाइम पर सबसे ज्यादा अपना बचाव करके रखना है। तो ये चीज ध्यान रखो बेटा कि आपको क्या करना है, you have to pay more attention to your health. और जो तबीयत खराब है एक अच्छे से डॉक्टर से मिले, और एक डॉक्टर से मिलने के बाद फिर अपनी तबीयत को बहुत जल्दी ठीक करें। ऑलराइट, चलिए अगर हम बात करें यहां पर तो ऑफकोर्स गोल्डन ईगल इसका आंसर होगा। जो नेशनल बर्ड है अफगानिस्तान की वो है आपका गोल्डन ईगल। ऑलराइट, चलिए next, which of the following is not written by Shashi Tharoor? आपको बताना है इनमें से कौन सी शशि थरूर के द्वारा नहीं लिखी गई है। और आपके सामने ऑप्शन है an era of darkness, why I am a Hindu, the paradoxical prime minister, Indira Gandhi, a life in nature. तो आपको बताना है इनमें से कौन सी बुक जो है वो शशि थरूर ने नहीं लिखी है। तो आपको बताना है, जल्दी से इसका आंसर दीजिएगा, सही जवाब क्या है, what is the right answer. One week से प्रॉब्लम हो रहा है, तो बेटा वन वीक से आपका मौसम भी परिवर्तित हो रहा है ना, धीरे धीरे गर्मी बढ़ने लगी है और शाम को ठंड हो जाती है। तो इसलिए मैं कह रहा हूं कि ये वो टाइम है जब आपको अपना बहुत ज्यादा ध्यान रखना है। मेरा भी हेल्थ खराब हो रहा है, फिर भी मैं अपनी यूपीएससी पढ़ाई को रेगुलरली कंप्लीट कर रहा हूं। ऑल राइट, हमको तो <laughs> ऑल राइट, चलिए चलिए यहां पर बात करते हैं हम आपका, ठीक है, क्वेश्चन की। तो आपको बताना है इनमें से आपका कौन सी बुक जो है वो आपका शशि थरूर ने नहीं लिखी है। और जो बच्चे पीछे चल रहे हैं एक बार लाइव के बटन को भी दबाइएगा, लाइव आ जाइए, है ना। कुछ कई कई बार ऐसा होता है कि जो नेटवर्क है वो ब्रेक होता है, तो अल्टीमेटली आप थोड़े से पीछे होते हैं, या भी मेरे को जो आंसर्स आ रहे हैं वो पीछे वाले क्वेश्चंस के आ रहे हैं। तो ये इसी वजह से होता है कि आप अभी जो मेरे साथ हैं वो आप मेरी जो पुरानी वाली जो वीडियो है वो जो पीछे चल रही है उसको देख रहे हैं। आप अकेडमी में थे क्या? Yes Tulsidas, I was there in NDA, ठीक है, I am ex NDA 115 course. चलिए यहां पर हम बात करते हैं आपका, तो इसमें से जो आंसर होगा that would be Indira Gandhi, a life in nature, ठीक है। राइट राइट आंसर क्या होगा आपका? We will have the right answer as D. चलिए, Indira Gandhi a life in nature, ये आपका जो है जयराम रमेश ने लिखी है, बाकी सारी बुक्स जो है वो आपका शशि थरूर द्वारा आपकी लिखी गई है। Alright, next question, who among the following is the author of book a fine balance? निम्न में से कौन अ फाइन बैलेंस पुस्तक के लेखक है? और ऑप्शंस है आपके सामने शशि थरूर, रोहिंटन मिस्त्री या फिर आपका झुम्पा लाहिड़ी, अरुंधति रॉय।
जल्दी बताइएगा इसका सही जवाब क्या है। ये तो बिल्कुल सही बात है, ये ज्यादा बड़ा वाली प्रॉब्लम है। ऑलराइट, चलिए बताइएगा इसका सही जवाब क्या है। What is the right answer? अपने आंसर देते रहें। साथ ही साथ जो बच्चे मेरे साथ अभी जुड़े हैं, do not forget to like the session and share the session as well. तो लाइक और शेयर करते रहें, खासकर शेयर करते रहें। और हम बात कर रहे हैं आपका किसकी, ऑथर अ फाइन बैलेंस, ये आपका किसके द्वारा लिखी गई है, ये किसके द्वारा लिखी गई किताब है। तो जल्दी से अपने आंसर देते रहिएगा, मेरे को बताते रहिएगा सही जवाब क्या होना चाहिए। What should be right answer. बिल्कुल जल्दी बताएगा इसका सही जवाब क्या है। What is right answer? तो यहां पर अगर हम बात करें अ फाइन बैलेंस, ये बुक लिखी है रोहिंग्टन मिस्त्री के द्वारा, ठीक है। B is the right answer. Rohinton Mistry, इन्होंने आपका ये किताब लिखी है। और अगर हम बात करें आपका, तो ये सभी आपका शॉर्टलिस्ट हुई थी बुकर प्राइज के लिए, such a long journey, a fine balance और साथ ही साथ फैमिली मैटर्स, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। पैम्पर नहीं, पैम्पर्स होता है वो, ठीक है। Pampering is different and Pampers is different. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। National Payment Corporation of India is formed under provision of which act? Bharat के राष्ट्रीय भुगतान निगम का गठन किस अधिनियम के प्रावधानों के तहत किया गया? और आपके सामने ऑप्शन है Insolvent and Bankruptcy Act, Income Tax Act, Payments and Settlement System Act या आधार एक्ट। बताइएगा इसका सही जवाब क्या है। आप एनडीए से क्यों चले आए? एनडीए से क्यों चले आए? Because of backbone fracture. Alright, आपको बताना है इसका सही जवाब क्या है। What is the right answer? जल्दी से अपने आंसर्स देते रहे और मेरे को बताते रहे। Good evening Vikram Thakur. Alright, and do not forget to like and share the session as well. Like और शेयर जरूर करते रहिएगा। तो हम बात कर रहे हैं आपका एनपीसीआई यानी कि National Payment Corporation of India, ये किस एक्ट के आधार पर इसका जो है फॉर्मेशन हुआ, इसका गठन किया गया? तो इसका राइट आंसर आपका क्या होगा? यस, बहुत सारे सही जवाब आ रहे हैं बेटा। Payments and Settlement Systems Act, ये आपका बिल्कुल सही जवाब है, ठीक है। अगर हम बात करें आपका तो पेमेंट्स जो है Payments and Settlement System Act 2007 में लाया गया और इसी के थ्रू आपका एनपीसीआई या National Payment Corporation of India का गठन किया गया। सी बिल्कुल पक्का है। Next question, which of the following languages does not belong to Indo Aryan language family? निम्नलिखित में से कौन सी भाषा इंडो आर्यन भाषा परिवार से संबंधित नहीं है? मुंडा, पंजाबी, डोगरी या असमिया? आपको बताना इसका सही जवाब क्या होगा। What would be the right answer? Indo Aryan family में से आपका इनमें से कौन सी जो है भाषा नहीं आती है? और मेरे को बताइएगा इसका सही जवाब क्या है।
जल्दी बताएगा इसका सही जवाब क्या है? What are the right answer? I am good. Fracture ठीक है क्या? यस ठीक है, लेकिन दर्द हो जाता है कभी कभी। Last AFSB conference out, how to connect with you, connect with you, been your paid student. All right Tulsidas, you can call us on the number nine six five double zero five two nine zero four, ठीक है, एंड काउंसलर से बात करके मेरे से कनेक्ट कर लीजिएगा, ठीक है। आस्क देम कि you want to connect with me and then you can get connected with me. जल्दी बताएगा इसका सही जवाब क्या है? What is the right answer? नहीं, अगर हम बात करें यहां पर तो इसका सही जवाब क्या होगा? ना तो डोगरी है ना आसामी है, इसका आंसर है मुंडा। मुंडा जो है वो इंडो आर्यन में नहीं है, बाकी सभी आपके इंडो आर्यन लैंग्वेज फैमिली में है, पंजाबी है चाहे डोगरी है चाहे आसामी है, लेकिन मुंडा जो है वो आपका इंडो आर्यन फैमिली में नहीं है। इंडो आर्यन में आपका बंगाली है, पंजाबी, मराठी, गुजराती, भोजपुरी, उड़िया, मैथिली, सिंधी, ये सब आपका इंडो आर्यन फैमिली में आ जाती है, लेकिन मुंडा नहीं है। मुंडा यस ऑस्ट्रो फैमिली से है, बिल्कुल सही बात है। चलिए, where was the first jute factory in India established? Bharat में जूट का पहला कारखाना कहां स्थापित किया गया था? और ऑप्शन है आपके सामने रिशरा पश्चिम बंगाल, ओंगले सॉरी आंध्र प्रदेश, फिर रायगढ़ छत्तीसगढ़ एंड कटक उड़ीसा। तो आपको बताना है इसका सही जवाब क्या होगा। What would be the right answer? अपने आंसर देते रहे, मेरे को बताते रहे सही जवाब क्या होना चाहिए। पहला जूट का कारखाना या फिर आपका जूट फैक्ट्री कहां एस्टैब्लिश की गई थी। तो जल्दी बताइएगा इसका सही जवाब क्या होना चाहिए। What should be the right answer? और इजी क्वेश्चन है, अगर हम बात करते हैं आपका जूट के प्रोडक्शन की, तो जूट का सबसे ज्यादा प्रोडक्शन, मैं ये कहूंगा कि अबाउट 90% ऑफ द जूट वो आपका कहां प्रोड्यूस होता है? वेस्ट बंगाल में। तो हम देखते हैं यहां पर आपका रिशरा जो है वो आपका बिल्कुल सही जवाब होगा, Rishra. What is millets? Millets में आपका when we talk about millet Shivam, उसमें आपके आ जाते हैं जो मोटा अनाज होता है, ठीक है, ज्वार, बाजरा, ये आपका मिलेट्स होते हैं। ज्वार है, बाजरा है, ठीक है, those are millets. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। तो पहली जो आपका फैक्ट्री थी वो रिशरा में आपका एस्टैब्लिश की गई थी, ऑलराइट। इसी के साथ साथ गोल्डन फाइबर इसको कहा जाता है, और इंडियन जूट कॉर्पोरेशन जो है इसको एस्टैब्लिश किया गया था 1971 में, ताकि हम जूट मार्केट को रेगुलेट कर सकें, और लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है जूट इन दी वर्ल्ड, ठीक है। लेकिन जूट प्रोडक्ट्स का वो आपका सेकंड लार्जेस्ट है, ऑलराइट। चलिए यस, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन इज, हाँ, बाजरा, रागी, ज्वार, ये सब आपके मिलेट्स होते हैं। चलिए next question is which of the following is not located in Odisha? निम्न में से क्या ओडिशा में स्थित नहीं है? Mayurbhanj elephant reserve, Sambalpur elephant reserve, Sonitpur elephant reserve या महानदी एलिफेंट रिजर्व।
बिल्कुल हाई प्रोटीन फाइबर्स। बताइएगा इसमें इनमें से कौन सा ओडिशा में नहीं है? मयूरभंज या संबलपुर या सोनितपुर या महानदी, ये एलिफेंट रिजर्व्स में से कौन सा नहीं है आपका ओडिशा में? जल्दी बताइएगा इसका सही जवाब क्या होना चाहिए। And do not forget to like and share the session. Like और शेयर भी करते रहें, खासकर शेयर करते रहें अपने दोस्तों के साथ। तो जल्दी से अपने आंसर यहां पर देते रहें और मेरे को बताते रहें इसका सही जवाब क्या होना चाहिए। What should be the right answer? What should be right answer? बिल्कुल अगर हम यहां पर बात करें तो इसका आंसर क्या होना चाहिए? बिल्कुल तुलसीदास, सही बात है आपका। सोनितपुर जो है अरुणाचल प्रदेश असम में है, तो इसलिए सोनितपुर जो एलिफेंट रिजर्व है ये आपका उड़ीसा में नहीं है, बाकी सब आपके जो है उड़ीसा में शामिल है। ठीक है, तो अगर हम बात करें कामेंग सोनितपुर एलिफेंट रिजर्व, ये आपका जो है अरुणाचल प्रदेश और असम में दोनों में आपका लोकेटेड है। ठीक है, चलिए next, where is the headquarters of Volleyball Federation of India is located? Volleyball Federation of India का मुख्यालय कहां स्थित है? मुंबई, दिल्ली, चेन्नई या फिर कोलकाता? तो बताइएगा इसका सही जवाब क्या है। What is the right answer? अपना आंसर दीजिएगा, मेरे को बताइएगा सही जवाब क्या है। वॉलीबॉल फेडरेशन ऑफ इंडिया, इसका हेडक्वार्टर आपका कहां पर लोकेटेड है? How many questions are left? Questions मेरे को देखने पड़ेंगे, अभी तो काफी क्वेश्चंस है बेटा। We still have 45 minutes. ठीक है, डोंट वरी, आठ बजे तक आपके साथ लगे हुए हैं। ठीक है, काफी सारे क्वेश्चंस हैं एंड uh, मतलब मैक्सिमम मैं आपसे कह रहा हूं कि आठ बजे तक नहीं तो आपका जो है uh, पौने आठ बजे तक आपका ये सेशन चलेगा ही चलेगा। ऑलराइट, तो जल्दी से बताएगा इसका सही जवाब क्या है। यस, सी है सर, बिल्कुल सही बात है, यूपीएससी शायरी। तो आप तो कह रहे थे कि आपकी जीके कमजोर है <laughs> लेकिन आपने इतने जो है कॉन्फिडेंस से कहा सी है सर, बिल्कुल सही बात है। इसका आंसर होगा आपका सी, यानी Chennai. Volleyball Federation of India ये आपका चेन्नई में लोकेटेड है, 1951 में इसको एस्टैब्लिश किया गया था। ऑलराइट, चलिए next question is, next question आप देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Where is Sair e Gul Faroshan festival held? Sair e Gul Faroshan उत्सव कहां आयोजित किया जाता है? ऑप्शन है दिल्ली, शिमला, मुंबई या मसूरी। सैर ए गुल फरोशन ये आपका कहां पर आयोजित किया जाता है? Sair e Gul Faroshan. If you have time, extend to one hour. See, I am taking this session from five five P M, है ना, पांच बजे से लगातार आपके सामने बड़ा खड़ा हुआ हूं, ठीक है। और साथ ही साथ आप ये भी देख रहे हैं कि मैं एक सेकंड के लिए चुप नहीं होता, मैं लगातार बोलता रहता हूं। और पांच बजे से अभी सात, यानी कि दो घंटे, सवा दो घंटे मेरे मेरे लगातार हो चुके हैं कि मैं बोले जा रहा हूं, लगातार बोल रहा हूं, ठीक है।
और उसके बाद फिर मेरी एक नौ बजे क्लास भी है, तो मैं आठ बजे से भी आगे आगे एक्सटेंड कर देता, मैं नौ बजे तक भी ले लेता, लेकिन मेरे गले का भी थोड़ा ख्याल कीजिए, है ना। फिर then I have class in the paid batch जो कि आपका जो है नौ बजे से है, तो ऑफकोर्स हम आठ बजे तक ही रखेंगे। तो यहां पर अगर हम बात करें आपका सैर गुल फरोशन, इसको जो है आपका फूल वालों की सैर भी कहा जाता है और यह दिल्ली में आयोजित किया जाता है, ठीक है। It is in Delhi, Delhi में आपका आयोजित होता है और जैसा मैंने आपको बताया फूल वालों की सैर भी इसको कहा जाता है और यह दिल्ली में आपका कंडक्ट किया जाता है, ठीक है। चलिए next question, next question is the headquarters of Indian Boxing Federation is located at. भारतीय मुक्केबाजी महासंघ का मुख्यालय कहां स्थित है? ऑप्शन है मुंबई, जबलपुर, दिल्ली और इंदौर, ठीक है। बताइएगा इसका सही जवाब क्या है, what is the right answer, और अपने आंसर दीजिएगा। भारतीय मुक्केबाजी महासंघ का मुख्यालय कहां पर है? बताते रहिए, मेरे को अपने आंसर देते रहिए थ्रू दी कमेंट सेक्शन और मेरे को बताते रहिए इसका सही जवाब क्या होना चाहिए, इसका सही जवाब क्या होगा। Shailesh will send the PDF in the WhatsApp and Telegram channel groups, okay. बिल्कुल भाई, इसका तो जो मुख्यालय है वो दिल्ली में ही है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? C will be the right answer. इसका आंसर होगा आपका सी, इंडियन बॉक्सिंग फेडरेशन जो है ये आपका दिल्ली में लोकेटेड है। चलिए next question, the Lezim dance form is peculiar to which of the following states? Lezim नृत्य शैली निम्नलिखित में से किस राज्य की विशेषता है? ऑप्शन है महाराष्ट्र, गुजरात, कर्नाटक या फिर बिहार। आपको बताना इसका सही जवाब क्या होगा, what would be the right answer. अपने आंसर दीजिएगा और मेरे को बताइएगा कहां की आपका डांस फॉर्म है लेजिम। टेलीग्राम चैनल, टेलीग्राम पे आप जाइएगा, डिफेंस एग्जाम प्रेप आप लिखेगा, आप हमारे टेलीग्राम चैनल पर पहुंच जाएंगे, ठीक है। BYJU'S exam prep, CDS, CAPF, AFCAT, ये हमारा चैनल है और आप सीधा हमारे चैनल पे होंगे। डिफेंस एग्जाम प्रेप आपको लेकिन टाइप इन करना पड़ेगा ऊपर सर्च बॉक्स में, ठीक है। व्हाट्सएप ग्रुप वैष्णवी वो अभी हमारा फुल चल रहा है, ठीक है। अभी बच्चे अगर जुड़ेंगे तो फिर will also give you the WhatsApp group link, लेकिन अभी व्हाट्सएप में क्योंकि स्टूडेंट्स के लिए there is a, मतलब जो आपके जो ग्रुप को ज्वाइन करते हैं उनके लिए एक लिमिट है, तो वो लिमिट हम अभी क्रॉस नहीं कर सकते, ऑलराइट, तो वो ऑलरेडी फुल है। अगेन अगर हम बात करें लेजिम डांस फॉर्म की तो ये कहां है? Yes, it is in Maharashtra. अगर हम बात करें महाराष्ट्र में है, पेक्यूलर है महाराष्ट्र में, और इसमें आपका जो है बहुत तेजी से डांस होता है, है ना। तो अगर हम बात करें तो देर आर मिनिमम ट्वेंटी डांसर्स जो कि आपके लेजिम में है और ये कलरफुल कॉस्ट्यूम्स को पहनकर आपका कंडक्ट किया जाता है, ठीक है। ए है।
ऑलराइट, महाराष्ट्र में आपका लेजिम डांस फॉर्म जो है वो आपका होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आप यहां पर देखिएगा, Who among the following is known as pioneering dance educationist and prominent Mohiniyattam expert? निम्न में से किसे एक अग्रणी नृत्य शिक्षाविद और एक प्रमुख मोहिनीअट्टम प्रतिपादक के रूप में जाना जाता है? और आपके सामने ऑप्शन है माधवी मुदगल, या फिर आपका शगुन बुटानी, मोहन राव कल्याणपुरकर या डॉक्टर कनक रेले। आपको बताना इसका सही जवाब क्या होगा। What would be the right answer? Vladimir Putin. अच्छा, पुतिन हेयर। तो हमारे साथ जो है we have direct you know Vladimir Putin जो है हमारे साथ जो है जुड़ चुके हैं। सो आप बताइएगा पुतिन साहब कैसे हैं आप, एंड हेलो, बताइएगा इसका सही जवाब क्या होगा। What would be right answer? Mohiniyattam जो है उसके प्रोमिनेंट एक्सपोनेंट भी है, साथ ही साथ अगर हम बात करें आपका डांस एजुकेशनिस्ट भी है। आपके क्वेश्चंस मेरे लिए वेरी इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चंस प्रीलिम्स में पूछे जा सकते हैं, बिल्कुल बिल्कुल पूछे जा सकते हैं। मैंने बताया ना ये वो क्वेश्चंस हैं जो लगभग हर एग्जाम में पूछे जाते हैं, चाहे वो CDS है, CAPF है या फिर AFCAT है, सभी। हमारे बीच में पुतिन जी आ गए हैं। आज पुतिन जी को भी मन कर रहा था भंवर सर की क्लास लेने का। ऑलराइट, तो जल्दी बताइएगा इसका सही जवाब क्या होगा। What would be the right answer? अपने आंसर दीजिएगा और मेरे को बताइएगा सही जवाब क्या होना चाहिए। What should be right answer? और रशिया तो हमारा जो पुराना दोस्त है ही। ऑलराइट, चलिए बताइएगा इसका सही जवाब क्या है। What is the right answer? इसका राइट आंसर होगा बेटा, मैं आपको बता दूं, डॉक्टर कनक रेले। डॉक्टर कनक रेले, ये बिल्कुल यहां पर बिल्कुल सही जवाब है। इसका आंसर होगा आपका डी। ठीक है, इसका सही जवाब क्या होगा आपका डी होगा। और साथ ही साथ अगर हम बात करें 35 साल से भी ज्यादा तक जो है इन्होंने अपना पूरा टाइम दिया है मोहिनीअट्टम को और उसको जो है रेजुनेट करने के लिए। ऑलराइट, तो ऑफकोर्स यहां पर आंसर क्या होगा, D, doctor Kanak Rele. Next question, जाटा जटा जतिन भारत के किस प्रदेश का लोक नृत्य है? Jata Jatin is the folk dance of which Indian state? West Bengal, Bihar, Odisha या फिर मणिपुर। ठीक है, बताइएगा इसका सही जवाब क्या है। What is the right answer? अब मोदी जी को भी बुला लो फिर। ऑल राइट, <laughs> जल्दी बताइएगा इसमें सही जवाब कौन होगा, क्या होगा। वॉर कौन देख रहा है रशिया में अभी? वॉर अभी जो है कोई नहीं देख रहा है, ठीक है, वॉर को छोड़ दिया खुला। आप पहले कहां पढ़ाते थे? यहीं पर। Manmade, I was over here only in the grade up before it was, you know, earlier it was grade up, so पहले हम ग्रेड अप में थे, अब now we are in BYJU'S Exam Prep. अब मोदी जी को भी बुला लो, बिल्कुल। तो आपको बताना है इसका जटा जटिन ये आपका कहां पर आपका जो है डांस फॉर्म है। तो ऑफकोर्स बिहार की अगर हम बात करें, बिहार में ये आपका फोक डांस है बिहार का, ठीक है। और साथ ही साथ अगर हम बात करें मिथिला जो रीजन है वहां पर ये आपका होता है। भाई पहले हम यहाँ पढ़ो, उनका तो रिटायरमेंट हो गया।
Screen out last AFCAT sir, still preparing. All right, you will get through, don't worry Vladimir. And आप बैठ जाइए, थक गए होंगे, डोंट वरी सोनिया, ठीक है। तो अगर हम यहां पर बात करें आपका, तो जटा जटिन ये आपका नॉर्थ बिहार में, स्पेशली मिथिला में आपका जो है ये डांस फॉर्म है, दैट इज देयर. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Wangala festival is celebrated by which of the following tribes? Wangala उत्सव किस जनजाति द्वारा मनाया जाता है? ऑप्शन है आपके सामने भूटिया, गारो, भील या फिर थारू। बताइएगा इसका सही जवाब क्या होगा? What would be the right answer? अपने आंसर्स देते रहे और मेरे को बताते रहे कौन सी ट्राइब आपका जो है इसको बनाती है। हाँ, पुतिन जी भी आए हैं और अभी वो जो है इंडियन एयरफोर्स को ज्वाइन करने वाले हैं। And you know we had when I was in NDA, अभी तो he would be like lieutenant colonel, ठीक है। तो when I was in NDA there was a cadet, हमारे सीनियर ही थे, ठीक है, and his name was Hitler, ठीक है, his name was Hitler, ठीक है, एंड लिटरली उनका नाम ही हिटलर था, ठीक है। तो अगर हम बात करें यहां पर वांगला फेस्टिवल जो है वो आपका कौन सी ट्राइब सेलिब्रेट करती है, तो यस अगर हम बात करें आपका, आपके तो खुद के एयरफोर्स है, <laughs> ऑलराइट, ठीक है। यहां हम बात कर रहे हैं हमारी जिंदगी बनाने में आप अपनी उम्र खर्च कर देंगे, लेकिन वो नहीं चाहते कि उनका एक भी स्टूडेंट बिना जॉब पाए रहे। ऑलराइट, बिल्कुल सही बात है, ठीक है। अगर हम यहां पर बात करें आपका, तो वांगला फेस्टिवल की बात कर रहे हैं, वांगला उत्सव ये आपका कौन सी जनजाति बनाती है, तो यस बिल्कुल गारो, मेघालय का फेस्टिवल है। तो अगर हम बात करें मेघालय का फेस्टिवल है वांगला, तो इसलिए आपका जो है आंसर क्या हो जाएगा, गारो ट्राइब आपका यहां पर हो जाएगी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, which of the following festival does not belong to Kerala? निम्न में से कौन सा त्योहार केरल से संबंधित नहीं है? और आपके सामने ऑप्शन है चिनाकठूरपुरम, फिर आपका पेरुमथिट्टा, थरावद, कोट्टामकुजी, फिर अल्पाशी उत्सवम और समक्खा सारालम्मा जटरा। तो आपको बताना है इसका सही जवाब क्या होगा, what would be the right answer. अपने आंसर देते रहे और मेरे को बताते रहे, बताइएगा इसका सही जवाब क्या है, what is the right answer, what is the right answer. अपने आंसर देते रहे और मेरे को बताते रहे सही जवाब क्या होना चाहिए। जल्दी बताएगा इसका सही जवाब क्या है, what would be the right answer. इनमें से कौन सा डांस, इसमें फेस्टिवल जो है वो आपका केरल का फेस्टिवल नहीं है। तो जल्दी से अपने आंसर देते रहे। Do not forget to like and share the session. Like और शेयर भी आते रहने चाहिए लगातार। अगर आपने अभी तक लाइक नहीं किया है, do like the session and साथ ही साथ आप जो है क्या करें, आप जो है शेयर भी करते रहें सेशन को। और यस बिल्कुल D is related to Telangana, बिल्कुल सही बात है। समक्का सरलम्मा जटारा ये आपका जो है तेलंगाना का फेस्टिवल है और बाकी सभी आपके जो है केरल के फेस्टिवल है। तो ऑफकोर्स यहां पर आपका आंसर क्या हो जाएगा, D will be the right answer. चलिए next question, Who is the first female driver of Indian Railways? भारतीय रेलवे की पहली महिला चालक कौन है? और आपके सामने ऑप्शन है अवनी चतुर्वेदी, हरित कौर दयाल या सुरेखा शंकर यादव या फिर गीता आनंद। आपको बताना इसका सही जवाब क्या होगा। What would be the right answer? पहली महिला ड्राइवर ऑफ इंडियन रेलवेज। ठीक है, जल्दी बताएगा इसका सही जवाब क्या है। What is the right answer? What is coral reef, जो कि आपका कोरल पॉलिप्स से बनती है, जहां पर कोरल्स एक दूसरे के साथ इकट्ठे हो जाते हैं और वो आपका एक बड़ी चट्टान बन जाती है, उसी को हम क्या बोलते हैं, कोरल रीफ कहते हैं। ठीक है, एंड do not Shivam बेटा, do not spam, एक बार पूछ लिया करो, बार बार मत किया करो उसको, बार बार मत लिखा करो, है ना। उससे क्या होता है, बाकियों के लिए स्पेस नहीं हो पाती है। मैं सभी के आपके कमेंट्स देखता रहता हूं, तो of course you have to get connected. एक बार लिख दिया, that's it. ठीक है, जल्दी बताएगा इसका सही जवाब क्या है। What is the right answer? अपने आंसर्स देते रहे और मेरे को बताते रहे इसका सही जवाब क्या होना चाहिए। तो ये अगर हम यहां पर बात करें इसका सही जवाब क्या है, the right answer would be यहां पर आपका सी बिल्कुल सही जवाब होगा, सुरेखा शंकर यादव। ये फर्स्ट फीमेल ड्राइवर है ऑफ द इंडियन रेलवेज, और साथ ही साथ 1988 में पहली ये ड्राइवर बनी थी और उस समय पर लोकल ट्रेन चलाती थी सेंट्रल रेलवेज के लिए। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। लेकिन उससे पहले do not forget to like and share the session. Like और शेयर जरूर कीजिएगा सेशंस को और मेरे को बताते रहिएगा कि जो है आपके आंसर्स जो है वो आपके कैसे रहे। तो लाइक शेयर जरूर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा अगर आपने अभी तक जो है किसी ने यही चेप दिया। <laughs> ऑलराइट, यस, बिल्कुल सही बात है, ये तो हो ही नहीं सकता है। तो अल्टीमेटली अगर मैं बात करूं, आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो do subscribe our channel as well. ठीक है, और साथ ही साथ AFCAT का एग्जामिनेशन जितना करीब आता जा रहा है उतना ही इंपॉर्टेंट है कि आप रिवीजन करें, और उन्हीं रिवीजन के लिए हम आपके लिए लेकर आए हैं रिवीजन मॉक टेस्ट और रिवीजन मैराथन्स, और इन रिवीजन मैराथन्स को आप जो है लगातार कनेक्ट करते रहे। और इसी वजह से हम कल लेकर आ रहे हैं आपके लिए AFCAT के लिए रिवीजन मैराथन, जिसमें हम इस बार लेकर आ रहे हैं मैथ्स और रीजनिंग। कल 15 फरवरी है, तो कल शाम को ठीक 5 बजे से लेकर 8 बजे तक आपका जो है ये मैराथन चलती रहेगी। Alright, so that would be all in today's session. अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप हमारे काउंसलर से कनेक्ट कर सकते हैं। Nine six five double zero five two nine zero four ये हमारे काउंसलर्स का नंबर है, आप उनको कॉल कीजिए और कोई भी डाउट है तो वो आपको जो है क्या करेंगे, they will get through it. ठीक है, ऑलराइट, तो हाँ बिल्कुल छुट्टी भाइयों और बहनों, ठीक है, मेरी भी छुट्टी <laughs> और थोड़ी देर के लिए गले को रेस्ट मिलेगा। लेकिन कोई भी आपको डाउट है, कोई भी आपको कोई भी चीज पूछनी है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में भी आप कमेंट्स में लिख सकते हैं। कमेंट्स जो है उनमें कमेंट्स में अपने कमेंट्स छोड़ सकते हैं और मैं कमेंट्स को मॉनिटर करता हूं। ज्यादा पीछे वाले सेशंस में तो नहीं, लेकिन जो नियर सेशंस हैं जिनको मैंने अभी लिया है। तो I always go through the comments and आपका जो भी कमेंट है, जो भी चीजें आपके डाउट्स हैं, उनको मैं पूरा करने की जरूर कोशिश करूंगा। So that would be all. Thank you very much guys for joining me on the platform Byju's Exam Prep. फिर दोबारा से आप लोगों से मुलाकात होगी। सो टिल then एक और सेशन मैं आपके लिए लेकर आऊंगा डिफेंस अवेयरनेस का। तो till then take care of yourself, अपना ध्यान रखें, सुरक्षित रहें एंड बायजूस एग्जाम प्रेप के साथ बने रहें। Thank you, bye bye and जय हिंद।